हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? Myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना JEE एडवांस का जो पेपर है उसका सॉल्यूशन। ये है हमारा binomial theorem, permutation and combination and probability. इन्हीं तीनों चैप्टर से आ, मिलकर के सारे क्वेश्चंस आपके बने हुए हैं। सो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन और देखते हैं अपने को इस क्वेश्चन में क्या करना है। If J M बराबर sigma r equal to 0 to m minus 3 m C r into m C r plus 3 and m1 m2 are the two values of m satisfying this equation। ठीक है, तो आपको बताना है कि m1 और m2 अगर इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं तो इनमें से कौन-कौन से ऑप्शन सही है। तो सबसे पहले तो देखिए, जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो अपन उसको कैसे करते हैं, दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स का प्रोडक्ट हो और उसके अंदर अगर आपके पास में नीचे वाले जो टर्म्स है सबसे पहले तो वो कांस्टेंट होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये कांस्टेंट नहीं, अभी ये आर पे डिपेंड कर रही है, बट अपन ये जो अपनी पहली टर्म है एम सी आर उसको लिख सकते हैं M C M minus R. ठीक है, अब अपन ने देखा तो यहाँ पर अपने को दिखाई देगा M C M minus R में से आ, दोनों को अगर जोड़ेंगे तो आर से आर कट जाएगा और अपने को यहाँ पर क्या दिखाई देगा, यहाँ पर अपने को दिखाई देगा m plus three. ठीक है, और m plus three constant है, आर पे डिपेंड नहीं कर रहा है। इसका मतलब ये हो गया कि अपने को आ, अब इसको क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर अपने को एक बाइनोमियल एक्सप्रेशन लिखना पड़ेगा और क्योंकि यहाँ पर m use हो रहा है ऊपर तो वन प्लस एक्स की पावर m और उससे अपने को देखना है कि ऐसी टर्म कैसे जनरेट होगी। तो आइए बात करते हैं। सबसे पहले अपन एक बाइनोमियल एक्सप्रेशन लिखते हैं, that is one plus x की पावर m, one plus x की पावर m क्या होता है देखिए, m C zero plus m C one into x plus m C two into x square and so on, इसी तरीके से आपका चलता रहेगा और लास्ट में आएगा आपके सामने m C m into x की पावर m। ठीक है, अब फिर से देखो अपने को एक बार फिर से इस बाइनोमियल एक्सप्रेशन को लिखना है। आ, फिर से क्यों लिखना है, क्योंकि अपने को यहाँ से एक टर्म निकालनी है, बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म। ठीक है, उसके बारे में देखते हैं। देखो यहाँ से कितना आएगा अपने पास, वन प्लस एक्स की पावर m का फिर से लिखते हैं एक बार, m C zero plus m C one x plus m C two into x square and so on m C m into x to the power m, ऐसा आ जाएगा। अब देखते हैं कि अपने को चाहिए क्या। ठीक है, तो एक बार देखो, फिर आते हैं क्वेश्चन के अंदर। अपने को चाहिए एम सी आर, ठीक है ना, नीचे लिख लेते हैं M C R into M C R plus three.
M C R into M C R plus three. और जो सिग्मा लगा हुआ है अपने पास में वो कहां से कहां तक है, वो है बच्चों आर इक्वल टू जीरो से लेकर के एम माइनस थ्री तक, ठीक है। तो देखिए अपने को कैसे इसको आगे टैकल करना है, अपने को ये सिग्मा कैलकुलेट करना है, ठीक है। और ये सिग्मा कैसे कैलकुलेट होगा, तो इसके अंदर देखिए अगर आप जीरो पुट कर रहे हो तो आपको क्या मिल रहा है, एक बार आप चेक करें यहां से, तो ये बनेगा आपके पास में M C zero into M C three. फिर से आगे बात करते हैं, देखो नेक्स्ट टर्म के अंदर कितना आएगा, ये आएगा M C one into M C four, ठीक है, ऐसे चलता रहेगा। और लास्ट में जब आप एम माइनस थ्री पुट करेंगे तो लास्ट टर्म में आएगा आपके सामने M C M minus three, और जब यहाँ एम माइनस थ्री पुट करेंगे तो ये आ जाएगा आपके सामने एम सी एम। अब देखो अभी तो अपन यहाँ पर देख रहे हैं कि अपने पास में ये कांस्टेंट नहीं है सारी टर्म्स, ठीक है, लेकिन ये कांस्टेंट बन सकती है अगर इसमें से अपन क्या करें, एक टर्म को चेंज कर दें। तो पहले वाली टर्म को मैं चेंज कर रहा हूं और इसको अगर अपन ऐसे कर दें एम सी एम और इसको एज it is रखें एम सी थ्री, ठीक है, एम सी जीरो को एम सी एम लिख सकते हैं। ऐसे ही यहां पर इसको चेंज कर देते हैं, यहां से कितना आएगा M C M minus one और ये कितना है बच्चों एम सी फोर। तो देखो इसका और इसका सम कितना है एम प्लस थ्री, और यहां पर भी सम कितना है एम प्लस थ्री। तो ऐसे ही चलता रहेगा और लास्ट में भी इसको जब लिखेंगे तो ये आ जाएगा एम सी थ्री और ये है आपका एम सी एम। अब देखो इसके अंदर अपने पास में ऐसा कब आएगा, ठीक है, तो दो दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स का मल्टीपल है तो तभी आएगा जब अपन इन दोनों एक्सप्रेशन को क्या करेंगे बच्चों, मल्टीप्लाई करेंगे। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये तो बन जाएगा वन प्लस एक्स की पावर टू एम, और राइट हैंड साइड में देखो कितना आएगा, ध्यान से देखिएगा। तो हमें अपने को चाहिए क्या, देखो ध्यान से देखो M C zero M C three, ठीक है। अब इनिशियली अगर देखोगे तो M C zero M C three, लेकिन यहां पर क्या होगा आपके सामने, आपके सामने जो टर्म आएगी, ठीक है, उसके अंदर पहली टर्म के अंदर कांस्टेंट है और दूसरी में एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट है, अगर पहले वाले एक्सप्रेशन को देख रहे हैं तो। फिर ऊपर से x, नीचे से x की पावर फोर, तो x की पावर फाइव, तो ऐसे नया नया कोएफिशिएंट आ रहा है। लेकिन अपने को बच्चों ऐसा नहीं चाहिए, अपने को एक कांस्टेंट कोएफिशिएंट चाहिए होता है हमेशा। तो अपन एक काम करते हैं, अपन जैसे दूसरे वाला जो एक्सप्रेशन लिखा है ना, इसीलिए अपन इसके अंदर क्या करते हैं, इसको सेम करते हैं और इसके आधार पर लिखते हैं। देखो एम सी एम मीन्स इसका तो आपको लास्ट टर्म लेना है और एम सी थ्री इसका आपको तीसरा टर्म लेना है, ठीक है। तो ये बच्चों इसके अंदर से जो कोएफिशिएंट आएगा आपके सामने वो किसका कोएफिशिएंट आएगा, ध्यान से देखना। यहां से तो x की पावर m और उधर से आएगा थ्री, m plus three का। आप करके देखो, देखो एक बार एम सी एम और उधर से एम सी थ्री, ये आ जाएगी आपके सामने पहली टर्म।
फिर दूसरी टर्म की बात करते हैं, m c m minus one, इसके पहले वाली टर्म उसके अंदर कितना आएगा, x की पावर m minus one का कोएफिशिएंट, और उधर से बच्चों m c four, x की पावर फोर का कोएफिशिएंट, दोनों को मल्टीप्लाई करो, देखो x की पावर m plus three का कोएफिशिएंट। क्लियर है? तो that means बच्चों ये जो है अपने पास में, ये इस एक्सप्रेशन में से क्या है, ये x की पावर m plus three का कोएफिशिएंट है, और x की पावर m plus three का कोएफिशिएंट है, तो इधर जो x की पावर m plus three का कोएफिशिएंट होगा वही होगा बच्चों इधर से भी x की पावर m plus three का कोएफिशिएंट, और इसमें से x की पावर m plus three का कोएफिशिएंट क्या होगा, तो इसको एक्सपेंड करोगे तो आपको दिखाई देगा कि c m plus three, ये होगा हमारा x की पावर m plus three का कोएफिशिएंट, और यही है बच्चों अपना आंसर। ठीक है ना, two m c m plus three यही है बच्चों आपका जे एम। और जब देखो आपको जे एम मिल चुका है, ठीक है, तो अब आप अपनी उस इक्वेशन को बड़े ही आसानी के साथ सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि मेन जो आपका इस क्वेश्चन में मोटिव था वो था आपका जे एम निकालना। क्लियर है? और आप सबको ऐसे पता होगा बच्चों, इतना कुछ करने की जरूरत नहीं है, तो मैंने आपको समझाया है कि ये ऐसा कैसे हुआ। आप इसे डायरेक्ट याद रखो हमेशा, जब भी इस तरीके का कोई भी एक्सप्रेशन आता है, ठीक है, तो इनका जो ये सम कांस्टेंट आता है ना, वही कोएफिशिएंट निकालना होता है आपको उधर से, ठीक है ना। सीधा शॉर्टकट याद रखा करो हमेशा, ठीक है, ताकि आपको अभी अपन ने जितना काम किया है ये सारा कुछ करने की रिक्वायरमेंट ही नहीं होगी, ठीक है। सीधा आप इसको इसमें कन्वर्ट करें, इसको कांस्टेंट बनाएं, और जो भी कांस्टेंट टर्म आएगी वही कोएफिशिएंट आप लेफ्ट हैंड साइड से निकाल दीजिए, राइट हैंड साइड में हमेशा आपका वो कोएफिशिएंट बन जाएगा बच्चों, ठीक है। तो चलिए इसको तो मिटा देते हैं, इसको याद रखिएगा two m c m three, ठीक है ना, two m c m three ये है बच्चों आपका जे एम, ठीक है ना। इसको अपन ने सिंप्लीफाई कर लिया था two m c m plus three, ठीक है। इसको यहां पुट करते हैं, देखो five time J M, J M का मतलब कितना हो गया, वही two m c m plus three बराबर राइट हैंड साइड में कितना है, three time J M plus one, इसका मतलब एम की जगह एम प्लस वन पुट करना है, तो ये बन जाएगा आपका two m plus two into C, यहां पर कितना आ जाएगा, एम प्लस वन पुट करेंगे तो एम प्लस फोर, ठीक है। इसको कैलकुलेट कर लेते हैं, देखो कितना आएगा, आइए डिस्कस करते हैं। फैक्टोरियल के फॉर्मेट में इसको कन्वर्ट कर लीजिए, so that is five time two m factorial divide by, नीचे आ जाएगा आपके पास two m minus m minus three, that is m minus three factorial into साथ में आएगा बच्चों आपके सामने m plus three factorial, m plus three factorial. ऐसे ही राइट हैंड साइड में देखते हैं, राइट हैंड साइड में कितना है, three time, three time two m plus two factorial, that is two m plus two factorial and divide by नीचे कितना आएगा देखो two m plus two minus m minus four, that is two m minus four, two m plus two minus four, that is two m सॉरी टू नहीं आएगा यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि नीचे भी एक m है, ठीक है, तो यहाँ पर कितना आएगा देखो टू एम माइनस एम, तो m हो जाएगा, तो m minus two factorial, m minus two factorial, और दूसरा आएगा बच्चों आपका m plus four factorial, ठीक है। इस इक्वेशन को अपने को सिंप्लीफाई करना है। आइए देखते हैं कितना आ रहा है। देखिए यहाँ से सबसे पहले ऊपर वाले को टू एम है यहाँ पर और इधर है टू एम प्लस टू, तो इधर से ये ये टर्म आपकी सिंप्लीफाई होगी और यहाँ पर एम माइनस थ्री और एम प्लस थ्री है, इधर से ये टर्म सिंप्लीफाई होगी। तो देखो कितना आएगा, ये तो हो जाएगा फाइव, ये टर्म एज it is रहेगी, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखो थ्री टाइम पहली term two m plus two into two m plus one factorial, फिर into two m plus one into two m factorial और that is two m factorial, ठीक है। ऐसे नीचे आएगा देखो m minus two into m minus three factorial और इधर आ जाएगा आपके सामने m plus four into m plus three factorial, ठीक है। ध्यान से देखिए m plus three factorial से m plus three चला गया, m minus three से m minus three चला गया, टू एम फैक्टोरियल से टू एम फैक्टोरियल चला गया, ठीक है। तो इधर क्या बचेगा, m minus two into m plus four, तो फाइव इंटू टू कितना हो गया, that is ten, नहीं टू एम फैक्टोरियल तो पूरा चला गया, that is only five, so there will be five. इसको मल्टीप्लाई कर दो, देखो m minus two into m plus four that is m square minus two plus four that is plus two m, और साथ में आएगा बच्चों आपके सामने माइनस का एट, इक्वल टू में कितना आएगा देखो ध्यान से, यहां से टू कॉमन ले लो, सो थ्री इंटू टू सिक्स, पीछे कितना बचेगा m plus one into two m plus one, so that is again two m square, ठीक है ना, two m into m two m square, m plus one है यहाँ पर m, तो m into one one और one into two m that is three m, और साथ में one into one that is one, ठीक है। कितना आएगा देखो ट्वेल्व एम स्क्वायर, उधर फाइव एम स्क्वायर इधर ले आओ, so that will be seven m square, ठीक है। इसके साथ में कितना आएगा, there will be eighteen और उधर टेन, तो ये इधर आगे कितना हो जाएगा प्लस का एट एम, और साथ में देखो इधर से कितना आएगा सिक्स और उधर से कितना आएगा eight into five, there will be forty, so forty plus six that is forty six बराबर जीरो। ये इक्वेशन आ गई अपने पास। आइए देखते हैं अपने को क्या करना है, ठीक है। बाकी को मिटा देते हैं देखो, ठीक है, ताकि अपने पास अपन इस चीज को अच्छे से देख सके जो ऊपर लिखा गया है। ध्यान से देखिए, इस आपको बोला गया है कि इसको इक्वेशन का जो सॉल्यूशन होगा उसके दो रूट से, एक m1 है दूसरा m2 है, तो m1 और m2 इसके रूट्स है, तो इसका सम ऑफ रूट कितना होगा बच्चों, m1 plus m2 बराबर that is minus eight by seven. तो ये आपका पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है।
इसी के साथ प्रोडक्ट ऑफ रूट कितना आएगा यहाँ से, m one into M two बराबर फोर्टी सिक्स बाई सेवन, तो ये भी बिल्कुल सही है, that is second option. And third option है बच्चों आपके सामने one minus M one into one minus M two, उसको सिंप्लीफाई करो, देखो one minus M one plus M two और plus M one M two, value put कर दो, देखो one minus of minus, uh, eight by seven that is plus eight by seven और साथ में आएगा बच्चों plus forty six by seven. LCM ले लो, ऐड कर दो, देखो ये भी आ जाएगा आपके पास में seven, seven plus eight fifteen plus forty six that is sixty one. तो ये बिल्कुल सही आंसर है आपका थर्ड ऑप्शन भी। तो आपके तीनों आंसर्स बिल्कुल सही है, first second and third in the question number one. अब आप में से बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे कि अगर एक क्वेश्चन ही इतना बड़ा है तो फिर हम सारे क्वेश्चंस कैसे करेंगे। तो देखिए बच्चों सारे क्वेश्चंस बड़े नहीं होंगे। जैसे अभी पहला क्वेश्चन इतना बड़ा आ गया तो देखिए आपका दूसरा क्वेश्चन बहुत ही छोटा सा है। इसमें आपको क्या बोला गया है, if the sum of the coefficients of the expansion of this vanishes then c equal to, ठीक है, अगर इसके कोएफिशिएंट्स का सम वेनिशेज है, मतलब क्या है, योग शून्य है उनका। अगर किसी को ये नहीं समझ में आए हिंदी में पढ़ लें बच्चों, यदि प्रसार इसके गुणांकों का योग शून्य है तब c बराबर क्या होगा। तो देखो कोई भी अगर एक्सप्रेशन होता है, चाहे वो बाइनोमियल हो आपका चाहे ट्राइनोमियल हो, अगर आपको कोएफिशिएंट्स का सम चाहिए, बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स नहीं, सभी कोएफिशिएंट्स का सम चाहिए, तो क्या करना होता है उसके अंदर, उसके अंदर x की वैल्यू वन पुट करनी होती है, और जैसे ही x की वैल्यू वन पुट करोगे तो आपके सारे बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स आ जाएंगे। So that is two plus three c plus c square की पावर ट्वेल्व, और आपको बोला गया है कि ये कितना है बच्चों, ये जीरो है, ठीक है। सारे कोएफिशिएंट्स, ये कोएफिशिएंट्स का सम निकालने का तरीका है, और ये जीरो है, और ये जीरो है तो बच्चों इसके जो फैक्टर्स करोगे तो ये बनेंगे आपके पास में c plus one into c plus two बराबर जीरो, ठीक है ना। ये जीरो है, पावर ट्वेल्व तो हटा दो तो ये भी जीरो होगा, और ये जीरो होगा तो c का मान आ जाएगा माइनस वन और माइनस टू। तो देख लीजिए आपका टाइम बराबर हो गया, जितना क्वेश्चन पहले वाला बड़ा था उतना ही ये क्वेश्चन छोटा है, और ये इसका आंसर हो जाएगा minus one and minus two, और इसके आपका पहला और चौथा ऑप्शन सही है क्वेश्चन नंबर टू के अंदर, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। देखिए क्या करना है इसके अंदर। यह है आपके क्वेश्चन जिसके अंदर आपको, अ, एक नंबर दिया गया है एन, जो नेचुरल नंबर है, प्राकृत संख्या है, और एक आपको इरेशनल टर्म दी गई है जो अल्फा प्लस बीटा के फॉर्मेट में है, जिसमें अल्फा इसका इंटीग्रल पार्ट है और बीटा है बच्चों इसका फ्रैक्शनल पार्ट, ठीक है ना। फ्रैक्शनल पार्ट कैसे पता चला, क्योंकि आपको लिखा हुआ है कि बीटा जीरो से वन के बीच का नंबर है। Then आपको बताना है कि इसमें से कौन कौन से ऑप्शन सही है। तो देखो क्या है, three plus root three plus five की power to N plus one, क्या दे रखा है देखो आपको, three root three plus five की power two n plus one.
ठीक है, तो देखो इसको एक्सपेंड करो, देखो कितना आ रहा है, that is two n plus one C zero into three की रूट थ्री की power two n plus one. ठीक है, इसी के साथ दूसरी टर्म लिखिए, two n plus one C one, three root three की power two n plus one, इसकी पावर एक कम हो जाएगी, that is to N, और साथ में आ जाएगा आपके पास में फाइव। ऐसे तीसरी टर्म आएगी, और लिख लो एक term, two n plus two into three root three की power two n minus one into five का whole square and so on, ऐसे चलता रहेगा। अब ये अपन ने क्यों लिखा है, अपन चेक करेंगे इसको। ठीक है, जब भी ऐसा कोई क्वेश्चन आता है तो अपन क्या करते हैं, ठीक है, जो नंबर बड़ा होता है उसको पॉजिटिव रखते हैं और जो नंबर छोटा होता है उसको नेगेटिव करके उसका एक्सपेंशन और लिखते हैं। ठीक है, अब ये तो आप कहेंगे दिया ही नहीं, तो दिया है नहीं है, लेकिन ये इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका होता है। आपने किए होंगे क्लास में बहुत सारे क्वेश्चंस। ठीक है, एक आपको दिया हुआ है और दूसरे वाला आपको खुद अपनी तरफ से लिखना है। इसको भी लिखिए, देखिए क्या फर्क आएगा इसमें और इसमें। डेटा बिल्कुल सेम होगा, साइन का फर्क आएगा बस, ऑल्टरनेट। पहला तो पॉजिटिव ही होगा टू एन प्लस वन, क्यों? क्योंकि दूसरे वाले की पावर जीरो है। अब इसकी पावर वन होगी दूसरे वाले की, तो यहाँ माइनस साइन आ जाएगा, बाकी सब सेम रहेगा। थ्री रूट थ्री की power two n into five की पावर वन, फिर ये प्लस आएगा और ये डेटा बिल्कुल सेम रहेगा। अब अपने को क्या करना है, इन दोनों को ऐड कर देना है, ठीक है ना, इसको और इसको दोनों को ऐड कर देना है। तो ध्यान से देखो, ये जो पहले वाली जो टर्म है ये आपको क्वेश्चन में दी गई है कितनी, अल्फा प्लस बीटा। तो पहले वाली टर्म तो है बच्चों अल्फा प्लस बीटा, और ये जो दूसरी वाली टर्म है इसको ऐड नहीं करना है बच्चों, सब्ट्रैक्ट करना है ना, इसमें से इसको घटाएंगे अपन, ठीक है ना। क्यों घटाएंगे वो भी अभी बताऊंगा आपको, ठीक है, लेकिन घटाना है आपको, ठीक है। तो पहले वाली टर्म तो दे रखी है आपको अल्फा प्लस बीटा, और जो दूसरी वाली टर्म है बच्चों वो सिर्फ आपकी बीटा डैश होगी, उसमें इंटीग्रल पार्ट नहीं होगा। अब आप कहेंगे कि सर कैसे पता चला उसमें इंटीग्रल पार्ट नहीं होगा, क्योंकि देखो ध्यान से देखो ये नंबर कितना है, root twenty seven, root twenty seven minus five जो होगा, तो आप सबको पता है बच्चों रूट ट्वेंटी सेवन की जो वैल्यू होती है वो पांच से छह के बीच में होगी। क्यों? क्योंकि रूट ट्वेंटी फाइव पांच होता है और रूट थर्टी सिक्स छह होता है, तो उसके बीच में जितने भी नंबर्स होंगे उनकी वैल्यू पांच से छह के बीच में होगी। क्लियर? तो ये फाइव से बड़ा नंबर है, उसमें से पांच घटा देंगे तो वो नंबर आ जाएगा बच्चों जीरो से वन के बीच में, और जीरो से वन के बीच की पावर आप कुछ भी कर दीजिए वो नंबर हमेशा जीरो से वन के बीच में ही रहेगा, और जीरो से वन के बीच में अगर कोई नंबर है तो वो सिर्फ फ्रैक्शन होगा, उसमें इंटीग्रल पार्ट नहीं होगा। तो ये है बच्चों बीटा डैश, इसको इसमें से घटाएंगे तो ये तो कट जाएगा और ये आ जाएगा two time, so two time कितना आएगा two n plus one C one. अब देखो इसकी पावर इवन है, ध्यान से देखो थ्री रूट थ्री की पावर टू एन और ऊपर वाले की पावर भी टू एन, तो ये एक इंटीजर आएगा और फाइव भी आपके सामने एक इंटीजर है, तो एक तो फाइव आएगा इसके अंदर और दूसरा आएगा एक इवन नंबर आएगा, ट्वेंटी सेवन की पावर एन लिख सकते हो आप इसको, ट्वेंटी सेवन की पावर एन।
ठीक है, फिर आगे बात करते हैं नेक्स्ट टर्म। नेक्स्ट टर्म आपके पास में दूसरी तो कट जाएगी, तीसरी टर्म आएगी, उसको और लिखता हूं देखो मैं two n plus one C three, ठीक है, उसमें आएगा बच्चों पांच का क्यूब, कितना आएगा फाइव का क्यूब, और इसकी पावर आएगी टू एन माइनस टू, ठीक है, तो उसकी पावर टू कर देना तो वो हो जाएगा सत्ताईस, और उसकी पावर आएगी एन माइनस वन, और ऐसे चलता रहेगा, और ये सारे के सारे नंबर्स आपके एडिशन के अंदर होंगे। ठीक है, अब देखो यहीं पर आपका सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है, यह है बच्चों alpha plus beta minus beta dash बराबर, देखो एक पांच सभी में आ रहा है फाइव, यहाँ पर भी आ रहा है फाइव का क्यूब, ऐसे आगे भी चलता रहेगा। ट्वेंटी सेवन आएगा या नहीं आएगा ये नहीं कह सकते, बट फाइव सभी में आएगा, क्यों? क्योंकि एन तो हो सकता है कि आपके सामने जीरो भी हो जाए। ठीक है, तो क्या हो जाए फिर आपके सामने यहाँ पर फाइव सभी में से कॉमन आ जाएगा टेन। ठीक है, आप सबको पता है बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स होते हैं वो सब इंटीजर होते हैं, और ट्वेंटी सेवन की पावर एन, ठीक है ना, ये भी एक इंटीजर होगा। ठीक है, तो ये हमेशा आपके सामने टेन एम का फैक्टर बनेगा। Alpha plus beta minus beta dash जो है वो हमेशा कैसा होगा बच्चों, टेन एम टाइप का होगा, और टेन एम टाइप का है। ठीक है, तो अब देखो अपन इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, इसको आपने समझ लिया होगा, इसको मिटा देता हूं मैं, ठीक है, ताकि अपने क्वेश्चन के ऊपर ना रहे, और बाकी पार्ट को देखते हैं। देखो फिर देखो अपने पास में आ गया alpha plus beta minus beta dash बराबर टेन एम। देखो बीटा आपको दे रखा था जीरो से वन के बीच में है, बीटा है जीरो से वन के बीच में, बीटा डैश कितना है बच्चों, बीटा डैश भी आपका जीरो से वन के बीच में अपने चेक किया था, जो बीटा डैश जिसको लिया था, ठीक है, कि वो नंबर हमेशा जीरो से वन के बीच में होगा। इसमें से इसको घटाओगे बीटा माइनस बीटा डैश, तो इसकी रेंज क्या आएगी, देखो देखो बच्चों इसकी रेंज कैसे आएगी, हो सकता है कि बच्चों बीटा आपका जीरो के नियर बाई हो जाए और बीटा डैश वन के नियर बाई हो जाए, लेकिन होगा वो जीरो से जस्ट बड़ा और वो वन से जस्ट छोटा। ठीक है, तो मान लेते हैं कि ऑलमोस्ट जीरो और वन है, तो उसका इसमें माइनस वन होगा, माइनस वन कभी हो नहीं पाएगा, लेकिन उससे जस्ट बड़ा नंबर होगा। और ऐसा हो सकता है मैक्सिमम वैल्यू वन की तरफ चला जाए और ये जीरो की तरफ, तो उस केस में ये वन की तरफ आ जाए। तो बीटा माइनस बीटा डैश जो है ना उसकी रेंज होगी बच्चों माइनस वन से वन के बीच। अब देखो अपने को पता है कि ये एक इंटीजर है, ठीक है, टेन एम भी एक इंटीजर है, तो यहां से बीटा माइनस बीटा डैश अगर उस इंटीजर को इधर ले आए तो वो भी एक इंटीजर होगा। तो बीटा माइनस बीटा डैश अपने को इस इक्वेशन से पता चल रहा है कि वो एक इंटीजर होगा, वो एक प्राकृत संख्या होगी। और बच्चों इस रेंज के अंदर सिर्फ एक ही प्राकृत संख्या है, दैट is zero. Means आपका बीटा माइनस बीटा डैश होगा वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इसको जीरो पुट कर दे तो अल्फा बराबर आ जाएगा बच्चों आपके सामने टेन एम। अब देखो आप अपने सारे ऑप्शंस के थ्रू आप अपने सारे ऑप्शंस का आंसर दे सकते हैं। ठीक है, इसको भी मिटा दो।
ठीक है ना, ताकि अपन सारे ऑप्शंस को अच्छे से पढ़ पाए। पहला ऑप्शन क्या है, alpha is an even integer. बिल्कुल देखो बच्चों ये 10 का मल्टीपल है और 10 के मल्टीपल्स जो होते हैं वो इवन होते हैं, तो पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, लास्ट ऑप्शन देखो, अल्फा is divisible by 10, बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रहा है अल्फा 10 से डिविजिबल है, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। तीसरा ऑप्शन है बच्चों alpha the integer just below is divisible by 3, ये कह रहा है कि इससे जस्ट छोटा जो इंटीजर होगा, ठीक है, तो अपने को पता है कि बच्चों ये कितना था, ये अल्फा प्लस बीटा था, तो इसका जो इंटीग्रल पार्ट है वो 10 का मल्टीपल है। ठीक है, अब 10 के मल्टीपल से जस्ट छोटा नंबर जो, जस्ट जो छोटा इंटीजर होगा, ठीक है, क्या वो 3 से डिविजिबल होगा? तो नहीं कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि देखो 10 से छोटा जैसे फॉर एग्जांपल 10 ही है तो 9 आएगा, तो 9 तो 3 से डिविजिबल है, लेकिन 10 का मल्टीपल 20 भी होगा, हो सकता है आंसर 20 आ जाए, और 20 से जस्ट छोटा नंबर जो होगा वो 19 होगा, बट 19 तो 3 से डिविजिबल नहीं है, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत होगा। ठीक है, बात करें सेकंड ऑप्शन की, तो ये देखो अल्फा प्लस बीटा है, अगर इसका स्क्वायर करोगे आप तो आपको देखो बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे जाएगा अल्फा प्लस बीटा का जो होल स्क्वायर होगा, ठीक है, तो इसका स्क्वायर कर दो, नौ प्लस तीन, नौ इंटू तीन सत्ताईस, सत्ताईस प्लस पच्चीस कितना होता है, सत्ताईस प्लस पच्चीस होगा फिफ्टी टू, ठीक है, plus five into three fifteen into two thirty root five, ठीक है ना, इसकी power two n plus one, ये होगा अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर। ठीक है, इसमें से देखो टू कॉमन आ रहा है, टू को कॉमन निकाल लो, तो टू की power two n plus one और इंटू जो भी टर्म रहेगी वो रहेगी। तो अल्फा प्लस बीटा का जो होल स्क्वायर है उसमें से एक टू कॉमन आ रहा है और उसकी power two n plus one है, that means आपका अल्फा प्लस बीटा का जो स्क्वायर होगा that is divisible by two की पावर टू एन प्लस वन। ठीक है ना, इसके लिए कंफ्यूज ना हो, ये हिंदी लिखी गई है ना आगे, आपका स्टेटमेंट यही खत्म हो जाता है। अल्फा प्लस बीटा का whole square is divisible by two की पावर टू एन प्लस वन, तो ये बिल्कुल सही है, जैसे ही आप स्क्वायर करोगे तो वो इस टर्म से हमेशा डिविजिबल रहेगा। क्लियर? तो ये था बच्चों आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। ठीक है, चलिए आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। देखते हैं इस क्वेश्चन में अपने को, देखिए अगेन एक क्वेश्चन डिफिकल्ट आया तो दूसरा बहुत ही आसान। 102 फैक्टोरियल में 2 की पावर अल्फा, 3 की पावर बीटा, 5 की पावर गामा और 7 की पावर डेल्टा। ठीक है, इन सब का आपको क्या करना है बच्चों, इन सब की पावर निकालनी है 102 फैक्टोरियल में। तो आप सबको फॉर्मूला पता होगा, ग्रेटेस्ट इंटीजर वाला फॉर्मूला लगता है इसके अंदर। अल्फा बराबर सबसे पहले 102 के अंदर किसका भाग देंगे, 2 का भाग देंगे। ठीक है, तो आपको मिलेगा 51।
फिर बच्चों इसमें चार का भाग देना है, ठीक है, और भाग देकर के उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर की वैल्यू मींस उसका इंटीग्रल पार्ट लेना है। तो चार का भाग दो के बाद में क्या करना, क्या करना होता है अपने को, दो का एक्सपोनेंट निकालने के लिए दो की जितनी भी पावर्स होती है उन सबसे डिवाइड करते रहो और उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर निकालते रहो। तो दो से डिवाइड करेंगे तो 51, चार से डिवाइड करेंगे तो 25 पॉइंट कुछ आएगा, तो उसका इंटीग्रल पार्ट 25 होगा। उसके बाद आठ, आठ का भाग देना है अपने को 102 में, तो आठ एकम आठ, ठीक है, पीछे बचेगा दो, बाईस, आठ दो सोलह, बारह, ठीक है, फिर नहीं आएगा उसके बाद में। फिर आगे चलते हैं, नेक्स्ट, नेक्स्ट आठ के बाद सोलह का भाग देना है, सोलह पांच अस्सी, सोलह छंगाने छीन में नाइन्टी सिक्स, ठीक है। सोलह के बाद बत्तीस का भाग देना है, बत्तीस चौसठ नाइन्टी सिक्स, तीन आएगा। बत्तीस के बाद चौसठ का भाग देना है, चौसठ से भाग दोगे तो एक आएगा, और उसके बाद 128 आता है तो 128 का भाग दोगे तो जीरो आ जाएगा। तो जैसे ही जीरो आ जाए बस वहीं पे आपको रुक जाना है। इन सबको जोड़ लीजिए बच्चों, देखिए आएगा 98। तो ये तो हो गया आपका अल्फा, ठीक है ना। अल्फा सबसे डिफिकल्ट था, बाकी सब आसानी से निकल आएंगे। बीटा देखते हैं, बीटा में तीन का एक्सपोनेंट निकालना है तो तीन का भाग दीजिए 102 के अंदर, तो देखो तीन तीरी नौ, पीछे कितना बचेगा एक, बारह, चार, थर्टी फोर, तो पहली टर्म आएगी थर्टी फोर। इसके बाद नौ का भाग देना है बच्चों, नौ का भाग दे दो 102 में, आ, नौ एकम नौ, बचेगा कितना एक, बारह, अगेन नौ एकम नौ, ग्यारह, प्लस नौ का भाग देने के बाद सीधा 81, ठीक है ना, आ, तीन, फिर तीन का स्क्वायर नहीं, उसके बाद सत्ताईस का भाग, तीन का क्यूब का भाग देना सत्ताईस, सत्ताईस का भाग दोगे तो कितना आएगा तीन आएगा, 81, ठीक है ना। उसके बाद एक सौ दो से ज्यादा चला जाएगा। उसके बाद 81 का भाग देना है बच्चों, 81 का भाग दोगे तो एक आ जाएगा। कितना आ रहा है देखो, चार एक पांच, छह सात आठ और एक नौ और नाइन और तीन और एक चार, so there will be forty nine, ठीक है। आगे बात करते हैं गामा के बारे में। गामा कितना होगा देखो, गामा के लिए पांच का एक्सपोनेंट निकालना है तो पांच की पावर का भाग दीजिए 102 में, तो पांच का भाग दोगे सबसे पहले कितना आएगा पांच दो दस, और उसके बाद में दो से फल बचेगा तो बीस ही आएगा। पांच के बाद बच्चों पच्चीस का भाग देना है, पच्चीस का भाग दोगे तो चार आएगा, ठीक है, पच्चीस चौक सौ, और उसके बाद एक सौ पच्चीस का भाग दोगे तो जीरो आ जाएगा। तो यही है बच्चों आपका गामा। तो जैसे मैंने कहा सबसे डिफिकल्ट पहले वाला था, उसके बाद धीरे धीरे कम होता रहेगा, डेल्टा और आसान हो जाएगा। देखो डेल्टा में सात का एक्सपोनेंट निकालना है तो इसमें सात का भाग दीजिए, सात एकम सात, ठीक है, शेषफल बचेगा तीन, बत्तीस, सात चौक अट्ठाईस, चार बार, बाकी शेषफल होगा वो आपका डेसिमल में चला जाएगा। फिर सात के बाद फोर्टी नाइन का भाग देना है, फोर्टी नाइन का भाग दोगे तो नाइनटी एट दो बार, ठीक है, और उसके बाद में सात के क्यूब का भाग दोगे तो जीरो आ जाएगा। सो ये आएगा बच्चों आपका कितना, चौदह और दो सोलह, ठीक है। आइए चेक करते हैं। सबसे पहला ऑप्शन अल्फा 98 है बच्चों, बिल्कुल सही है, अल्फा बराबर 98।
दूसरा ऑप्शन है बच्चों बीटा बराबर टू गामा प्लस वन। देखो चेक करो, देखिए टू गामा प्लस वन कितना होगा, two into gamma twenty four into two gamma plus one निकाल रहा हूं मैं, that is twenty four into two forty eight plus one that is forty nine. क्या ये बीटा के बराबर है? तो बिल्कुल बच्चों ये बीटा के बराबर है। देखो तो ये ऑप्शन भी आपका बिल्कुल सही है। अगला ऑप्शन है अल्फा बराबर टू बीटा, अगेन अल्फा बराबर टू बीटा, बीटा को टू से मल्टीप्लाई करो तो टू बीटा निकाल रहा हूं बच्चों में, टू इंटू बीटा नौ इंटू टू अठारह, चार दूनी आठ और एक दो नाइनटी एट। क्या ये अल्फा के बराबर है? बिल्कुल बच्चों अल्फा की वैल्यू 98 है, तो थर्ड ऑप्शन भी आपका सही होगा। फोर्थ ऑप्शन टू गामा बराबर थ्री डेल्टा, देखो गामा को टू से मल्टीप्लाई करो, गामा कितना है आपके पास में 24, ठीक है, सो टू गामा आएगा 24 इंटू टू फोर्टी एट। अब थ्री डेल्टा निकालो, थ्री डेल्टा कितना आ रहा है, three into delta, three into delta है sixteen, sixteen into three that is again forty eight, तो दोनों बिल्कुल समान है। सो टू गामा और थ्री डेल्टा की वैल्यू सेम होगी और इस तरीके से इस क्वेश्चन के आपके चारों ऑप्शन सही होंगे, first second third and fourth. ठीक है बच्चों, बड़ा ही आसान क्वेश्चन था। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर, देखते हैं इसमें अपने को क्या करना है। देखिए दस IIT and two NDA student sit in a row, means बच्चों आपको बारह लोगों को एक पंक्ति के अंदर क्या करना है बच्चों, बिठाना है। चलिए बिठाते हैं, कैसे बिठाएंगे? The number of ways in which exactly three IIT students sit between two NDA student, ठीक है ना। सबसे पहले क्या करो, देखो दो एनडीए स्टूडेंट को एन वन और एन टू, ठीक है ना, दो एनडीए स्टूडेंट को ले लो, दो ही है अपने पास में, ठीक है, इन दोनों को ले लिया एन वन और एन टू। इसके बीच में बच्चों आपको क्या करना है, तीन आईआईटी स्टूडेंट को बिठाना है, I one, I to और I three, ठीक है ना, इनको इसके बीच में बिठाना है, ठीक है, और इनके बीच में एग्जैक्टली इतना ही होना चाहिए। मीन्स बच्चों इसको एक ग्रुप में बना दो, ठीक है। लेकिन ये काम करेंगे कैसे अपन भाई, आपके पास में एनडीए स्टूडेंट तो दो है तो दोनों को ले लेंगे, लेकिन आईआईटी स्टूडेंट तो दस है अपने पास और अपने को तीन को ही बिठाना है। तो सबसे पहले बच्चों दस में से तीन को अपने को सिलेक्ट करना पड़ेगा कि कौन से तीन स्टूडेंट को एनडीए स्टूडेंट्स के अगल बगल में बिठाना होगा। तो दस में से तीन को अपन ने सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब पीछे कितने बच गए, सात स्टूडेंट और एक है बच्चों आपका ये पूरा का पूरा ग्रुप, ठीक है। तो इसको अपन कितने तरीके से अरेंजमेंट्स कर सकते हैं, तो देखो बच्चों ये सात स्टूडेंट है, ये तो ग्रुप जहां पर भी जाएगा एक साथ जाएगा अब, लेकिन ये जो सात स्टूडेंट है ये अरेंज हो सकते हैं आपके आठ फैक्टोरियल तरीके से। क्यों? क्योंकि सात तो ये हो गए और एक आपका ये ग्रुप हो गया, तो टोटल एट फैक्टोरियल।
इसके बाद में ग्रुप के अंदर के अरेंजमेंट्स, ग्रुप के अंदर आईआईटी वाले तीनों स्टूडेंट्स आपस में अरेंज हो सकते हैं, सो that is 3 factorial तरीके से, और एनडीए स्टूडेंट अपने आपस में अरेंज हो सकते हैं, that is 2 factorial. यही होगा बच्चों आपका सही आंसर, और ऐसा आंसर है बच्चों आपका थर्ड ऑप्शन। लेकिन इसको करते ही बच्चों को लगता है कि हाँ ऐसा तो एक ही दिया है तो यही सही होगा, लेकिन बच्चों देखो आपको बाकी जो ऑप्शन है ना वो फैक्टोरियल के फॉर्मेट में दे रखे हैं। तो एक बार ये जो टेन सी थ्री है इसको फैक्टोरियल के रूप में कन्वर्ट कीजिए और देखिए कोई और ऑप्शन तो सही नहीं है। तो कहिए ten factorial divide by seven factorial into three factorial, इसके साथ में है बच्चों आपका eight factorial, three factorial and two factorial. ठीक है, देखिए 10 फैक्टोरियल तो सभी ऑप्शंस में एक लास्ट वाले को छोड़ दें तो, तो 10 को तो एक बार जिंदा रखते हैं, बाकी को काटते हैं। देखो 3 फैक्टोरियल से 3 फैक्टोरियल चला गया, 8 में से एक 8 को बाहर निकाल लिया, 10 फैक्टोरियल को तो जिंदा रखा। ठीक है, 8 में से एक को बाहर निकालेंगे तो 8 गुणा 7 फैक्टोरियल। ठीक है, इसके अलावा 2 फैक्टोरियल की वैल्यू 2 होती है अपने को पता है, और डिवाइड बाई 7 फैक्टोरियल, तो ये देखो कट जाएगा, तो 8 गुणा 2 16 गुणा 10 फैक्टोरियल। तो जो 10 फैक्टोरियल वाला जो ऑप्शन है उसके गुणा में कितना आना चाहिए बच्चों, 16 आना चाहिए। तो 10 फैक्टोरियल के गुणा में 16 कहाँ दिया गया है, पहले ऑप्शन में। अब बात करते हैं चौथे ऑप्शन की, क्योंकि इसमें 8 फैक्टोरियल दिया गया है। ठीक है, तो एक काम करते हैं बच्चों, इस ऑप्शन को ही कन्वर्ट करते हैं 10 फैक्टोरियल में, ज्यादा आसानी रहेगी। तो इसको 9 से गुणा और 9 से भाग दे दिया, देखो 9 से मल्टीप्लाई और 9 से डिवाइड। ठीक है, कितना आएगा देखो 10 गुणा 9 गुणा 8 फैक्टोरियल, तो ये हो जाएगा बच्चों 10 फैक्टोरियल, और 2 फैक्टोरियल की वैल्यू 2 होती है तो 2 बाई नाइन, तो इसके बराबर तो नहीं है क्योंकि ये तो आपने सिंप्लीफाई करके देखा था, अपना आंसर तो ये आ रहा था, बट ये आपके पास में ये है तो ये सही ऑप्शन नहीं है। तो ये दोनों ऑप्शंस आपके क्या होंगे बच्चों, गलत। और पांचवें ऑप्शन, अ, क्वेश्चन के आपका पहला और तीसरा, ये दोनों ऑप्शंस बच्चों आपके सही आंसर होंगे। ठीक है, बड़ा ही आसान क्वेश्चन था। ठीक है, ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आपको सही करने हैं, आसान क्वेश्चनों को गलत नहीं करने हैं। वैसे तो किसी को भी नहीं करना है, बट आसान को खास करके। अगला क्वेश्चन देखो क्या है, there are 10 seats in a first row of theatre of which 4 are to be occupied. ठीक है, देखो इसको थोड़ा सा बच्चों, अ, ऐसे क्वेश्चंस को आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ा करो। ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि लैंग्वेज के अंदर आपको अच्छी तरीके से ये समझ में नहीं आता है कि इसका क्या मतलब होता है। तो हिंदी में देखो क्या लिखा है, एक सिनेमा हॉल की प्रथम पंक्ति में 10 सीटों में से 4 सीटों को भरना है, मतलब आपको ऑक्यूपाई करना है, ऑक्यूपाइड नहीं है पहले से, ऑक्यूपाई करना है उनको। ठीक है, आगे क्या है, तो इन 4 सीटों पर 4 वक-, व्यक्तियों को कितने प्रकार से बैठाया जा सकता है ताकि कोई भी 2 व्यक्ति क्रमागत ना हो। ठीक है ना, देखो बच्चों कैसे करते हैं इस टाइप ऑफ क्वेश्चंस को।
पहले आप एक काम करो बच्चों, देखो चार लोगों को बिठा दो, ठीक है ना, इन चार लोगों को बिठा दो, ठीक है ना। ये पहला है फर्स्ट, ये सेकंड, ये थ्री और ये फोर, ठीक है ना। ये चार लोगों को बिठा दिया अपन ने, ठीक है। अब अपन क्या कर देते हैं, इसके बीच में जो जगह बची है ना, यहाँ पर गैप्स देख लेते हैं कितने होने चाहिए, ठीक है ना। इन गैप्स को फिल कर देते हैं। देखो ऐसा जरूरी नहीं कि पहले ही सीट पर आपका आदमी बैठे, ठीक है ना, हो सकता है शुरुआत में ही खाली हो जाए, और ऐसा जरूरी भी नहीं है लास्ट सीट पे बैठे, हो सकता है कोई लास्ट में भी खाली रह जाए, ठीक है। तो कुछ सीटें आपको यहाँ खाली रखनी है, आ, देखते मतलब ये जरूरी भी नहीं खाली हो और हो भी सकती है, दोनों ऑप्शन है, तो आपको लेके चलना है इसको, ऐसे लास्ट में हो भी सकती है ना भी, आपको उसको लेके चलना है। तो मान लेते हैं कि बच्चों यहाँ पर अल्फा सीट्स वैकेंट है, यहाँ पर बीटा, यहाँ पर गामा, यहाँ पर delta, alpha beta gamma delta, यहाँ पर टी मान लो बच्चों, ठीक है। तो ये जो आपके सामने alpha plus beta plus gamma plus delta plus T, इसका जो योग है वो कितना है बच्चों, छह है। क्यों? क्योंकि थिएटर में टोटल दस सीट थी और अपने को चार ही लोगों को बिठाना है, ठीक है। तो बाकी के ये जो वैकेंट स्पेस जो सीटें बचेगी, कुछ यहाँ, कुछ यहाँ पर, कुछ यहाँ पर और कुछ यहाँ पर, उन सब का सम कितना होना चाहिए बच्चों, छह होना चाहिए। अब देखो आपके सामने ये कंपलसरी है कि यहाँ पर तो कम से कम एक सीट होनी ही चाहिए वैकेंट, ठीक है ना। इसका मतलब बीटा का जो मान है बच्चों वो वन या वन से बड़ा होना चाहिए, गामा का मान ये भी वन या वन से बड़ा होना चाहिए, और डेल्टा का मान वन या वन से बड़ा होना चाहिए। अल्फा बच्चों जीरो भी हो सकता है और एक भी हो सकता है या दो भी हो सकता है, मतलब उसका मिनिमम वैल्यू जीरो हो सकता है, और ऐसे ही टी का मिनिमम वैल्यू भी जीरो हो सकता है, ठीक है। और ऐसे क्वेश्चंस को देखो अपन कैसे करते हैं जिसके अंदर कुछ कंडीशंस आपकी जीरो से शुरू हो जाए। अच्छा ऐसा हो जाएगा तो अपनी कंडीशन फुलफिल हो जाएगी, यहाँ पर एक एक सीट हमेशा खाली रहेगी इनके बीच में, अगर आप ये कंडीशन लगाओगे तो यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, तो ये तीनों सीटें कम से कम यहाँ पर इन बीच में जो स्पेस है वहां पर एक एक सीट हमेशा खाली रहेगी। लास्ट में जो है आपके सामने, ठीक है, वहां पर क्या करना है आपको, ठीक है ना, वहां के वहां पर आपको आ, उस पे और जो पहले वाली जो पोजीशन है, ठीक है ना, इन दोनों के ऊपर आपको क्या करना है, ठीक है, ये खाली रह भी सकती है और नहीं पर भी, ठीक है। तो अब अपने को इस एक तरीके से इस इक्वेशन को सॉल्व करनी है जिसमें ये कंडीशंस है। अब इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, पहले तो इन सबको बराबर करते हैं। बराबर कैसे होंगे, देखो अल्फा बीटा और गामा की वैल्यू कम से कम एक एक होनी चाहिए, तो alpha beta sorry beta gamma और डेल्टा, तो इनको एक एक पहले से ही दे दो। बीटा को एक दे दिया, गामा को डेल्टा को एक दे दिया पहले से ही, ठीक है। तो अब आपके सामने जो पीछे बचेगा alpha plus beta plus gamma plus delta plus T, एक एक इनको दे दिया छह में से, टोटल सम छह था, उसमें से एक एक इसको दे दिया, तो पीछे कितना बचेगा, पीछे बचेगा बच्चों आपके सामने तीन, ठीक है। और अब जो कंडीशन लगेगी इसके करस्पॉन्डिंग, उसमें सभी की कंडीशन रहेगी ग्रेटर देन और equal to zero. That means बच्चों आपके इसको इसके नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन निकालने हैं। क्या फॉर्मूला होता है, three plus five minus one C five minus one.
ठीक है, कितना आएगा, आठ माइनस एक सात सी चार, ये होगा बच्चों आपका आंसर। ये आंसर नहीं होगा, ठीक है ना, ये तो अपन ने वो कर दिया, ठीक है, कि इसके बीच में आपके सामने क्या होगा, वैकेंट स्पेस रहेंगे, कोई भी दो लोग कॉन्जिक्यूटिव नहीं होंगे, ठीक है। लेकिन ऐसा भी तो है बच्चों, ये जो चार लोग हैं ये आपस में तो जो चार सीटों पर बैठे हैं वो तो अरेंज हो सकते हैं, और वो कितने तरीके से अरेंज हो सकते हैं, फोर फैक्टोरियल तरीके से अरेंज हो सकते हैं। तो seven C four into four factorial, ये है बच्चों आपका थर्ड ऑप्शन। आप तो कहोगे सेवन सी थ्री है, लेकिन सेवन सी थ्री और सेवन सी फोर दोनों बराबर होते हैं, ठीक है। इसको भी देखो आप चेक करो सेकंड ऑप्शन को, ये इसके बराबर होगा, ठीक है, और इसको सॉल्व करके देखो सेवन सी थ्री को, तो ये एट फोर्टी के बराबर भी होगा, ठीक है। तो ये तीनों ऑप्शंस बच्चों आपके सही है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का answer second, third and fourth, सिर्फ पहला ऑप्शन जो है वो आपका गलत है, ठीक है। ऐसे बड़े शानदार से क्वेश्चंस बनते हैं और उनको बच्चों आपको इस तरीके से सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए फिर चलते हैं आगे और बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, प्रोबेबिलिटी से, ठीक है। यहां पर आपको क्या दिया गया है, a ship is fitted with three engine E one E two E three. एक जहाज में तीन इंजन ई वन ई टू और ई थ्री लगे हुए हैं, ठीक है। कोई जहाज है जिसके अंदर तीन इंजन है, ठीक है ना, गाड़ियों की तरह एक एक इंजन नहीं होते, जहाजों में, एरोप्लेनों में, इनमें ज्यादा इंजन होते हैं ना। तो इस जहाज में तीन इंजन लगे हुए हैं जो एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से कार्य करते हैं। The engine function independently of each other, ठीक है ना। एक काम करता है तो, तो उसका दूसरे पर कोई डिपेंड नहीं कर रहा है कि ये काम करेगा तो दूसरा वाला जब करेगा तभी ये करेगा, ठीक है ना, ऐसा कुछ नहीं है। पहला चल रहा है तो अपनी खुशी से चल रहा है, ठीक है, दूसरा अपनी खुशी से, ठीक है, उसको पहले वाले के खुशी या दुख से कोई मतलब नहीं, ठीक है। तीनों एक दूसरे से इंडिपेंडेंट है और जिनके कार्य करने की प्रायिकता एक बटा दो, एक बटा चार और एक बटा चार है, ठीक है ना। इंजन वन की प्रोबेबिलिटी कितनी है, P probability of E one one by two, probability of E two one by four और प्रोबेबिलिटी ऑफ ई थ्री कितना है, वन बाई फोर, ठीक है। तीनों की दे रखी है आपको। आगे क्या है देखो, जहाज को चलने के लिए कम से कम दो इंजनों का कार्य करना आवश्यक है, ठीक है। अब ये देखो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है बच्चों, जहाज को चलाने के लिए कम से कम दो इंजन आपके एक साथ स्टार्ट रहने चाहिए, ठीक है। अगर एक स्टार्ट रहा दो बंद हो गए तो जहाज रुक जाएगा, ठीक है ना, जहाज नहीं चलेगा, कम से कम दो चलने चाहिए। इसका मतलब ये भी है बच्चों कि तीनों एक साथ भी चल सकते हैं, ठीक है। इस स्टेटमेंट का मतलब यह है, let X denotes the event that the ship is operational, ठीक है। माना कि जहाज के चलने की घटना एक्स है कि, ठीक है, कि आपका जहाज चल रहा है या नहीं चल रहा है, ठीक है, इस घटना का नाम एक्स दे दिया, ठीक है।
और E1, E2 और E3 के कार्य करने की घटनाएं क्रमशः x1, x2 और x3 है। E1 काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, E2 काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, या E3 काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, इनकी घटनाओं के नाम x1, x2 और x3 है। तो निम्न में से कौन सा सही है? तो आपको बताना है कि इनमें से कौन कौन से ऑप्शन सही है। ठीक है, तो देखो कैसे करेंगे, अगले पेज पे चलते हैं। प्रोबेबिलिटी अपने को पता है एक बटा दो, एक बटा चार, एक बटा चार। ठीक है, सबसे पहले देखो लास्ट वाले जो दोनों ऑप्शंस है ना उनको देखते हैं बच्चों, वो बड़े ही आसान से ऑप्शन है। कैसे? Probability of x divide by probability of x निकाल लेते हैं पहले। तो प्रोबेबिलिटी ऑफ x का मतलब क्या है ना, देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ x का मतलब ये है कि जहाज चलना चाहिए बच्चों आपका, ठीक है ना, जहाज चलना चाहिए। तो जहाज कब चलेगा? कम से कम दो इंजन, मतलब क्या हुआ कि x1 और x2 अगर स्टार्ट है, ठीक है ना, तो x3 अगर आपके सामने स्टार्ट नहीं भी है तो काम चल जाएगा। प्लस x1, x2 और x3 में से अगर x2 start नहीं है तो भी जहाज चलता रहेगा। तीसरी कंडीशन, x1 start नहीं है बाकी दोनों है तो भी जहाज चलेगा। और लास्ट में x1, x2 और x3, ठीक है, ऐसा होगा तब भी जहाज अपना चल जाएगा। ठीक है, अब देखो एक बटा दो, एक बटा चार और एक बटा चार, पहले वाले की प्रोबेबिलिटी कितनी है बच्चों? एक बटा दो, इसके चलने की प्रोबेबिलिटी एक बटा चार, इसके ना चलने की प्रोबेबिलिटी, चलने की एक बटा चार दिए तो ना चलने की हो जाएगी बच्चों तीन बटे चार, प्लस एक बटा दो, इसका भी तीन बटा चार, और इसका कितना हो जाएगा, आ, इसका एक बटा चार आपको दिया है, प्लस पहला नहीं चलने की, इसकी चलने की एक बटा दो है तो ना चलने की भी एक बटा दो होगी, one minus one by two, ये आ जाएगा एक बटा चार और एक बटा चार, और लास्ट में तीनों के चलने की एक बटा दो, एक बटा चार और एक बटा चार, इन सबको जोड़ दो। देखो तीन प्लस तीन छह, सात और एक आठ, आठ बटे सोलह गुणा दो बत्तीस, that is एक बटा चार। मतलब पी ऑफ एक्स जो है बच्चों आपके सामने वो कितना हो गया बच्चों, वन बाई फोर। ठीक है ना, ये है बच्चों आपकी टोटल प्रोबेबिलिटी। ठीक है, अब देखो अपन आते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। ठीक है, तो जो पहला क्वेश्चन है, ठीक है ना, उसमें क्या है, पी एक्स वन नहीं चल रहा है, ठीक है ना, और डिवाइड बाई एक्स, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। ठीक है, तो एक्स वन नहीं चल रहा है और टोटल प्रोबेबिलिटी किसकी है, एक्स की, तो इसका आंसर कितना आ रहा है, आइए देखते हैं। एक्स वन नहीं चल रहा है तो एक्स वन कहां नहीं चल रहा था, इसमें, इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है बच्चों, एक बटा बत्तीस, और टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी है, एक बटा चार, तो आंसर कितना आएगा, एक बटा आठ। तो पहले ऑप्शन में एक बटा आठ दिया है क्या, नहीं दिया, तो ये ऑप्शन बच्चों क्या हो गया आपका, गलत हो गया है। ठीक है, अगला, exactly two engine of the ship are functioning, दो और केवल दो इंजन कार्य कर रहे हैं। देखो बच्चों केवल दो कार्य कर रहे हैं तो इस लास्ट वाले को नहीं लेना है, तो लास्ट वाले को नहीं लेंगे तो कितना आएगा, तीन और तीन छह और एक सात, इसको आपको इस बार नहीं लेना, केवल दो काम करने चाहिए, तीनों एक साथ नहीं करना चाहिए, एग्जैक्टली दो करने चाहिए। तो छह तीन तीन छह और एक सात, तो सेकंड ऑप्शन का आंसर आएगा बच्चों सात बटे बत्तीस। क्या ये दिया है क्या, आओ देखते हैं बच्चों, इसमें दिया है सात बटे एक second, exactly two engine of the ship are working, तो ये सात बटे बत्तीस और डिवाइड बाई टोटल प्रोबेबिलिटी तो लेनी है यहाँ पर भी, और टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी है आपके सामने, टोटल प्रोबेबिलिटी अभी अभी निकाली थी अपन ने, कितनी आई थी एक बटा आठ, टोटल प्रोबेबिलिटी कितनी आई थी एक बटा चार आई थी, है ना, सबको जब जोड़ा था एक बटा चार, इसका इसमें भाग दो तो कितना आएगा सात बटे आठ, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, ठीक है ना। Exactly two engine of the ship functioning, ठीक है ना, एग्जैक्टली दो कार्य करने चाहिए, ठीक है। तो ये तो क्या हो गया फेवरेबल आउटकम, और डिवाइड बाई टोटल हो सकता है कि आपके सामने सारे कर जाए, तो एक बटा चार, तो कितना आ जाएगा सात बटे आठ, तो सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब आते देखो बच्चों तीसरे और चौथे ऑप्शन पर, तीसरे और चौथे को थोड़ा अलग तरीके से करना पड़ेगा, कैसे, क्योंकि यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर आपको बोला गया है कि P, <clears throat> एक बार देखो इसको दोबारा, हाँ, P of x divide by x two, इसका मतलब क्या हुआ बच्चों कि probability of x divide by x two आपको निकालना है और probability of x divide by x one निकालना है। इसका मतलब ये क्या हुआ आपके सामने, इसका मतलब ये हुआ कि एक्स टू तो आपका वर्किंग करना चाहिए, एक्स टू इंटरसेक्शन एक्स, ठीक है ना, एक्स का एक्स टू के साथ में इंटरसेक्शन लेना है, ठीक है, और या एक्स का एक्स वन के साथ में इंटरसेक्शन लेना है। आप इसको ऐसे भी कर सकते हो क्योंकि आपने ये सारी प्रोबेबिलिटीज निकाल चुके हो पहले से, तो x बाई एक्स टू वाले को एक्स टू जिसमें वर्किंग है, ठीक है, उसको ऊपर ले लो, ठीक है, और बाकी आपके सामने एक्स वन जिसमें वर्किंग है उसको ऊपर ले लो और उससे देखो आप अपना आंसर निकाल सकते हो। तो एक्स टू वर्किंग किस किस में, देखो एक्स टू वर्किंग पहले वाले में है, एक्स टू वर्किंग इसमें भी है, एक्स टू वर्किंग इसमें भी है, तो कितना आएगा एक और एक दो और दो और तीन पांच, ठीक है, तो इसमें तो आएगा पांच और डिवाइड बाई टोटल आ जाएगा आपके सामने कितना, आ, तीन तीन छह और दो आठ, तो फाइव बाई एट आना चाहिए। क्या दिया है क्या आपको five by eight, five by sixteen दिया गया है बच्चों, ठीक है, तो ये आपके सामने क्या हो जाएगा, गलत ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना, फाइव बाई सिक्सटीन गलत हो गया। अब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन की ओर। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है देखो, नेक्स्ट में आपको है x और x1, ठीक है ना, इन दोनों का देखना है। तो x और x1 का कितना है, x1 working होना चाहिए, मतलब उसके अंदर ये आएगा, ये आएगा और आखिरी वाला आएगा, तो इसमें कितना आएगा तीन और तीन छह, ठीक है, और x1 इसमें वर्किंग है, सो that is seven, ठीक है। अच्छा, इसको एक बार रुको, अपन अलग तरीके से देखते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, probability of x intersection x one, ठीक है ना, सिर्फ आपको यही निकालना है, ठीक है ना। यहाँ पर probability of x intersection x two, ठीक है, तो इन दोनों को देखो अलग तरीके से देख लेते हैं अपन, इसको मिटा देते हैं एक बार, ठीक है। देखो probability of x x two निकालनी है आपको, इसका मतलब ये हुआ कि एक्स टू तो आपका वर्किंग करना चाहिए, ठीक है ना, एक्स टू तो वर्किंग करना चाहिए, एक्स वन आपका वर्किंग नहीं करेगा और एक्स थ्री कर सकता है उसके साथ, ठीक है। या ऐसा हो सकता है कि एक्स वन ना करे, एक्स वन कर जाए और एक्स थ्री ना करे, क्योंकि दो तो एक साथ करना ही चाहिए, ठीक है। और या एक्स टू तो कर रहा है तो उसके साथ में दोनों कर जाए, एक्स वन और एक्स थ्री, ठीक है ना। तो इन तीनों का आपको क्या करना है बच्चों, देखना है। अच्छा, एक्स टू तो वर्किंग कर रहा है, ठीक है ना, तो इसकी प्रोबेबिलिटी को तो लेना ही नहीं है आपको, ठीक है ना। X one intersection x three, फिर एक्स वन एक्स थ्री का इंटरसेक्शन और एक्स टू और एक्स, एक्स वन और एक्स थ्री, हो सकता है कि एक्स टू के साथ में दोनों कर जाए, क्योंकि एक्स टू तो वर्किंग कर ही रहा है ना उसके वहां पर, तो एक्स वन नहीं कर रहा है, इसकी प्रोबेबिलिटी एक बटा दो और इसकी प्रोबेबिलिटी एक बटा चार प्लस एक बटा दो, एक बटा चार, और यहां पर कितना आएगा एक बटा दो और एक बटा चार, तो कितना आ जाएगा ये एक और एक दो और एक तीन, there will be three by eight. क्या थ्री बाई एट दिया आपने को, ठीक है, तो नहीं, फाइव बाई सिक्सटीन दिया है तो एक गलत हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ही x और एक्स वन, उसमें एक्स वन तो आपका कर रहा है तो बाकियों को चेक करना है, तो एक्स टू के साथ में एक्स थ्री, ठीक है, या तो एक्स टू कर जाए एक्स थ्री ना करे, या एक्स टू कर जाए एक्स थ्री ना करे, और या हो सकता है कि इसके साथ में दोनों कर जाए, तो इसकी तो एक बटा सिक्सटीन, एक बटा चार, एक बटा चार, इसमें से एक तो हो जाएगा तीन बटा चार और एक एक बटा चार, तो ये थ्री बाई सिक्सटीन, और ये भी कितना हो जाएगा थ्री बाई सिक्सटीन, तो इस बार आएगा six plus one seven by sixteen, और सेवन बाई सिक्सटीन दिया है क्या, तो बिल्कुल देखिए सेवन बाई सिक्सटीन आपको दिया गया है, तो फोर्थ ऑप्शन सही है और सेकंड ऑप्शन सही है, ठीक है। ये देखिए काफी अच्छा क्वेश्चन था, that is question number seven, जिसका सेकंड और फोर्थ ऑप्शन सही है और पहला और तीसरा ऑप्शन गलत है। लास्ट वाले दोनों एक तरीके से सोल्व होंगे और पहले दोनों आपके एक ही तरीके से सॉल्व होने वाले हैं। क्लियर? चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्या है देखो, that is question number eight. Question number eight में आपको दिया है कि a lot contain 50 defective and 50 non defective bulbs, two bulb are drawn at random one at a time with replacement, then the event A B C are defined as. देखो इवेंट ए क्या है, फर्स्ट बल्ब is defective, देखो पहला डिफेक्टिव है, ठीक है ना, तो पहला डिफेक्टिव है, ठीक है, तो दूसरा गुड भी हो सकता है, ठीक है ना, पहला डिफेक्टिव है और दूसरा बच्चों डिफेक्टिव भी हो सकता है, ठीक है ना, ये हो गया। Second bulb is non defective mean second bulb जो है आपका वो गुड है बच्चों यहाँ पर, तो पहला भी गुड हो सकता है और हो सकता है कि पहला डिफेक्टिव और दूसरा good. Second bulb is non defective mean दूसरा डिफेक्टिव नहीं है, दूसरा गुड है, ये कंफर्म है, बट पहले के अंदर दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती है। तीसरी condition, two bulbs are both defective और बोथ गुड, इसके अंदर बच्चों दोनों गुड या दोनों डिफेक्टिव है, ठीक है। अब आते हैं, देखो ये तो तीनों इवेंट्स होगी। पहला क्या है, A B and C are pair wise independent. देखो पी ए इंटरसेक्शन बी कितना आएगा बच्चों, पी ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है ना, तो probability of A intersection B कितना होगा, ठीक है, इसमें और इसमें देखो दोनों के अंदर मिला के टोटल चार आउटकम है, ठीक है, और दोनों के अंदर कॉमन क्या है बच्चों, डिफेक्टिव गुड एक ही कॉमन है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी होगी एक बटा चार, ठीक है ना। ऐसे probability of B intersection C निकालो, बी इंटरसेक्शन सी, बी और सी में क्या क्या कॉमन है, देखो गुड गुड एक ही कॉमन है, तो इसमें भी एक बटा चार होगी। ऐसे आप probability of A intersection C निकाल लो, ठीक है ना, ये भी एक बटा चार होगी, क्यों पहले और चौथा है उसमें देखो डिफेक्टिव डिफेक्टिव सिर्फ एक ही आपका कॉमन होगा, ठीक है ना। इसमें क्या करना है आपको, ए इंटरसेक्शन बी मींस दोनों में टोटल कितने हैं, टोटल चार, ठीक है, और दोनों में कॉमन कितने हैं, कॉमन सिर्फ आपके सामने एक है, दैट इज डिफेक्टिव गुड, ठीक है ना। ऐसे ही आपको बाकी तीनों में करना है। प्रोबेबिलिटी ऑफ ए क्या होगी, the first bulb is defective means पहला तो डिफेक्टिव है, अब दूसरा आपके सामने डिफेक्टिव भी हो सकता है और नॉन डिफेक्टिव भी, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ ए कितनी हो जाएगी, वन बाई टू। ऐसे प्रोबेबिलिटी ऑफ बी कितनी हो जाएगी, that is one by two. इसके बाद तीसरा जो है उसमें क्या है, the two bulbs are both are defective and both are non defective, या तो दोनों डिफेक्टिव है या दोनों नॉन डिफेक्टिव है, ठीक है, तो इसकी प्रोबेबिलिटी भी वन बाई टू आ सकती है, ठीक है ना, या तो दोनों डिफेक्टिव आ सकते हैं और या दोनों नॉन डिफेक्टिव, तो probability of C will be equal to one by two. तो देखो A B C are the pair wise independent, तो क्या पेयर वाइज इंडिपेंडेंट है, तो बिल्कुल है। देखो बच्चों P A into P B भी एक बटा चार, ये भी एक बटा चार और ये भी एक बटा चार, और ये इनका इंटरसेक्शन भी एक बटा चार है, तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा A B C are not independent, तीनों एक साथ क्या इंडिपेंडेंट है या नहीं, तो probability of A intersection B intersection C देखो, ठीक है, तो ये देखेंगे तो क्या देखेंगे, तीनों में कॉमन क्या है, देखो डिफेक्टिव गुड इसमें है, डिफेक्टिव गुड इसमें है बट इसमें नहीं है, तो ये तो गलत हो गया। डिफेक्टिव डिफेक्टिव इसमें है, इसमें नहीं है, तो ये भी गलत हो गया। अब पहले वाले के साथ में कुछ कॉमन है ही नहीं बाकी दोनों के साथ में, तो बाकियों में हो भी जाएगा तो क्या करोगे, क्योंकि पहले वाला तो हमेशा गलत हो जाएगा, तो इसकी वैल्यू जीरो आएगी। लेकिन तीनों का इंटरसेक्स, तीनों का मल्टीप्लाई करोगे तो एक बटा आठ आएगा, तो बिल्कुल ये तीनों एक साथ इंडिपेंडेंट नहीं है, एबीसी स्वतंत्र नहीं है, ये ऑप्शन भी सही हो जाएगा। तो तीसरा गलत हो जाएगा, एबीसी आर इंडिपेंडेंट, तो ये गलत हो गया।
Can not be declared anything, बिल्कुल डिक्लेयर कर सकते हैं बच्चों, क्यों नहीं कर सकते। पहला और दूसरा दोनों ऑप्शन सही है हमारे क्वेश्चन नंबर 8 के अंदर। ठीक है, चले आगे, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 की ओर। क्या है देखो 9 में, the number of ways in which 6 different toys can be distributed equally among 3 children is also equal to. देखो 6 डिफरेंट टॉय 3 बच्चों में बांटने हैं इक्वली, मींस सबको दो दो देने हैं, तो 6 factorial divide by 2 factorial into 2 factorial into 2 factorial. ठीक है, 3 बच्चों में 6 टॉय देने हैं, मतलब तीनों को दो दो देने हैं, तीनों में इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है इसलिए 3 फैक्टोरियल आएगा। ठीक है, अब आपने 3 ग्रुप बना दिए ये तो, ठीक है ना, एक ग्रुप 1, ग्रुप 2 और ग्रुप 3। अब पहला ग्रुप किसको देना है, किसी एक लड़के को, दूसरा दूसरे को, तीसरा तीसरे को। तो तीनों ग्रुप को तीनों बच्चों में कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो, 3 फैक्टोरियल वे में। इससे ये कट जाएगा, तो आपका आंसर आएगा बच्चों 720 बटे दो गुणा दो गुणा दो, कितना आ जाएगा, दो गुणा दो चार, चार गुणा दो आठ, इसको सॉल्व कर लो 90, तो 90 होगा बच्चों आपका आंसर। ठीक है, अब देखो ऑप्शंस में क्या दिया है, देखे पहला ऑप्शन दिया है कि the number of ways in which the letter of Kumkum can be arranged is defined, शब्द कुमकुम के सभी अक्षरों को व्यवस्थित करने के तरीके के बराबर है। देखो कुमकुम को अरेंज करते हैं, कुमकुम के यू एम और के यू एम, कितने तरीके से अरेंज करोगे, 6 फैक्टोरियल, के भी दो बार, यू भी दो बार। इसमें तो देखो करने की जरूरत नहीं है कैलकुलेशन, क्योंकि बिल्कुल सेम ही तरीके से आ रहा है, यही यहाँ पे आया था तो इसका 90 आएगा। तो पहला ऑप्शन तो बिल्कुल सही है आपका, ठीक है, ये इसके बराबर होगा। दूसरा क्या है, number of signals which can be obtained from 10 different flags taken 2 at a time. 10 भिन्न झंडों से 2 झंडों को लेकर बनाने वाले भिन्न संकेतों की संख्या, जबकि एक के ऊपर दूसरा हो। ठीक है, तो 10 में से 2 को लेना है, देखो तो 10 में से 2 को लोगे तो क्या करोगे, पहले तो 10 में से 2 को सिलेक्ट करोगे, ठीक है, फिर उनको अरेंज भी करोगे कि कौन सा ऊपर लेना है और कौन सा नीचे लेना है। तो ten C two into two factorial कितना आएगा देखो, दस गुणा नौ बटे दो गुणा दो, इसको सॉल्व कर लो, दस गुणा नौ नब्बे, और ये भी देखो 90 ही आ रहा था, तो ये भी बिल्कुल सही आंसर है आपका। Second will be also the correct option. Third option क्या है, number of ways in which 5 different marble can be placed in 3 different boxes so that no box remain empty. देखो 5 मार्बल को 3 के अंदर अरेंज करना है, ठीक है, ये देखो थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। 5 मार्बल को 3 में अरेंज करना है और किसी को भी खाली नहीं रखना है। तो देखो दो तरीके से कर सकते हो, या तो एक में एक, एक में एक और एक में 3 डाल दो, या फिर आपके पास में ऑप्शन है दूसरा कि एक में एक और दो में दो दो प्लेस कर सकते हो, क्योंकि किसी को भी खाली नहीं रखना है, ठीक है। अब इसको करने के लिए इसकी ग्रुपिंग करनी पड़ेगी, तो इसकी ग्रुपिंग करो five factorial, one factorial, one factorial और थ्री फैक्टोरियल, ठीक है ना। वन फैक्टोरियल दो बार आ रहा है इसलिए टू फैक्टोरियल, ठीक है, ये तो आपने कर दिया। फिर प्लस ऐसे इसमें कर दो फाइव फैक्टोरियल, पहले ग्रुपिंग कर देते हैं फिर अरेंज कर देंगे, वन फैक्टोरियल, टू फैक्टोरियल और टू फैक्टोरियल, इसमें भी दो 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 बार आ रहा है तो इसके लिए आएगा टू फैक्टोरियल, ठीक है ना। ये टू फैक्टोरियल क्यों आता है, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन जितनी बार होता है, ठीक है। ये तो बच्चों आपके ग्रुप बन गए। अब आपने तीन ग्रुप बना दिए, लेकिन कौन से के अंदर कौन सा देना है तो उसको थ्री फैक्टोरियल तरीके से आप अरेंज कर सकते हो। सॉल्व करो, देखो कितना आ रहा है, 120, पांच फाइव फैक्टोरियल एक सौ बीस बटे बारह, ये तो होगा दस प्लस फाइव फैक्टोरियल एक सौ बीस बटे आठ, एक सौ बीस बटे आठ कितना होगा बच्चों पंद्रह, और इंटू छह, थ्री फैक्टोरियल कितना होगा सिक्स, कितना होगा पच्चीस गुणा छह बराबर एक सौ पचास, ठीक है। जबकि पहले आंसर कितना आ रहा था नब्बे, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल गलत ऑप्शन है बच्चों, तीसरा सही नहीं है। चौथा क्या है देखो, कैलकुलस के सारे अक्षरों में सारे असमान अक्षरों को बिना उनका क्रम वे स्थिति बदले कुल क्रमचों की संख्या। देखो C A L C U L U S, ठीक है ना, ये वर्ड है अपने पास, इसको अपने को अरेंज करना है और जो डिफरेंट लेटर है, ठीक है ना, उसमें क्या क्या है आपके, एक तो ए और एक एस, ठीक है ना, सी भी दो बार आ रहा है, ठीक है, यू भी दो बार आ रहा है, एल भी दो बार, इनको अपनी जगह से भी चेंज नहीं करना है और इनका ऑर्डर भी चेंज नहीं करना है। मतलब बच्चों इन दोनों के साथ में आपको छेड़खानी नहीं करनी है, बाकी सबको अरेंज कर दो तो बाकी कितने बचे छह, तो छह फैक्टोरियल डिवाइड बाई उसमें सी भी दो बार आ रहा है, एल भी दो बार आ रहा है और यू भी दो बार आ रहा है, तो ये इसके बराबर होगा। ये बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि सबसे पहले भी देखो अपने पास यही आया था, कुमकुम में भी यही आया था, तो इसका आंसर बिल्कुल नब्बे आएगा और बिल्कुल नब्बे आंसर आएगा। तो हमारा जो ऑप्शन है कौन सा, फोर्थ ऑप्शन, ये बिल्कुल सही आंसर है, ठीक है। ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था बच्चों, लेकिन हाँ एक ही क्वेश्चन के अंदर आपसे पांच क्वेश्चन पूछ लिए थे, लेकिन पांचों के पांचों बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस को सही करना है एग्जाम में। चलिए फिर आगे चलते हैं, बात करते हैं next question, that is the sum of values of x for which the fourth term in the expansion of this will be three three six. देखिए इसके अंदर फोर्थ टर्म निकालते हैं, लेकिन उसके पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखो इसकी पावर टू बाई फाइव को ऊपर ले जाओ, ठीक है, तो ये फाइव और ये लॉग फाइव दोनों का बेस सेम हो जाएगा, तो ये दोनों हट जाएंगे और आपके सामने आएगा फोर की पावर एक्स प्लस फोर्टी फोर। इसकी पावर एक बटा दो पहले से थी, दो बटा पांच और आ गई, तो दो से दो तो कट जाएगा और एक बटा पांच, ये तो है बच्चों आपकी पहली टर्म, प्लस एक बटा यहाँ कितना आएगा, देखो फाइव लॉग फाइव तो हट जाएगा, और ये है बच्चों आपके सामने कितना, टू की power x minus one plus seven की पावर एक बटा तीन, और इसकी पावर है बच्चों आपको आठ, ठीक है। इसकी आपको क्या करना है, इसकी फोर्थ टर्म निकालनी है जो थ्री थर्टी सिक्स के बराबर है, ठीक है। तो जो भी इसको सॉल्व करने से x की वैल्यूज आ रही है हमें उसका सम निकालना है। तो इसकी फोर्थ टर्म निकालते हैं, देख तो देखो कितनी आ रही है, टी फोर, टी फोर को लिखेंगे बच्चों टी थ्री प्लस वन, तो आर की वैल्यू कितनी होगी बच्चों थ्री, ऊपर पावर में कितना है एट, तो ये आएगा एट सी थ्री, ठीक है। इसके बाद में क्या करेंगे, पहली टर्म की पावर आठ माइनस तीन पांच, देखो देखो इसकी पावर पांच करोगे तो पांच से पांच कट जाएगा, और यहां से आएगा बच्चों आपके पास में फोर की power x plus forty four divide by इसकी पावर are करोगे, आर कितना है तीन, तो इसकी पावर भी देखो तीन करोगे तो ये तीन घट जाएगा, तो ये आएगा टू की पावर x माइनस वन और प्लस सेवन, ठीक है ना, बराबर कितना है आपको थ्री थर्टी सिक्स दिया था ना, थ्री थर्टी सिक्स। देखो इस एट सी थ्री को यहां से काट के मैं नीचे ला रहा हूं, तो ये आ जाएगा आपके पास आठ गुणा सात गुणा छह बटे एक गुणा दो गुणा तीन छह। देखो छह से छह कट जाएगा, आठ से भाग दे दो इसमें, आठ चौक बत्तीस और ये आठ दो सोलह, फोर्टी टू, और सात का भाग दोगे इसके अंदर तो छह सत्ती बयालीस, कितना आ जाएगा सिक्स, ठीक है। सॉल्व करो देखो कितना आ रहा है, फोर की power x plus forty four बराबर राइट हैंड साइड में कितना आएगा सिक्स इंटू टू की पावर x बटे टू, और साथ में कितना आएगा देखो, साथ में आएगा सात गुणा छह, there will be forty two, कितना आएगा दो से कट जाएगा तीन बार, देखो टू की पावर x को t मान लेना तो ये तो हो जाएगा टी स्क्वायर, टू की पावर x को क्या माना अपन ने टी स्क्वायर, तो फोर की पावर x कितना हो जाएगा टी स्क्वायर, इसको इधर ले आना सो माइनस थ्री टी, और इसको भी इधर ले आना प्लस दो बराबर जीरो। इसको सॉल्व कर लो इक्वेशन को, सॉल्व करने से क्वाड्रेटिक इक्वेशन है आपको दो वैल्यूज मिलेगी, टी बराबर एक और टी बराबर दो, ठीक है ना। टी किसको माना था टू की पावर x, तो टू की पावर x बच्चों वन होगा या टू होगा, तो वन तो जब होगा जब x zero होगा और टू तब होगा जब x one होगा। तो x की दो वैल्यूज आएगी हमारे पास, एक जीरो और एक वन, और अपने को करना क्या है, अपने को इन दोनों का सम निकालना है, ठीक है ना, x के मानों का योग करना है, तो इन दोनों का योग कितना हो जाएगा बच्चों एक, और यही होगा बच्चों हमारा सही answer, that is question number one.
चले आगे, चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू के बारे में। टू में देखो क्या करना है आपको, आपको एक तो दे रखा है टी हंड्रेड और एक दे रखा है एस हंड्रेड, ठीक है ना, इसकी पावर में फाइव है और जीरो से सौ तक लेना है। तो देखो बच्चों मैं एस हंड्रेड को लिख रहा हूं ना, एस हंड्रेड को लिखते हैं अपन अगले पेज पे, ठीक है, जीरो से स्टार्ट करना है एस हंड्रेड। बच्चों लिख लेना ऊपर zero divide by hundred C zero की पावर फाइव, ठीक है ना, ऐसा नहीं कि ये तो जीरो हो जाएगा, जीरो है तो जीरो को भी रखे रखो बच्चों। अगली टर्म आएगी एक बटा सौ जीरो की पावर सौ हंड्रेड सी वन की पावर फाइव। फिर आएगा बच्चों two divide by hundred C two की पावर कितना आ जाएगा, हंड्रेड सी टू की पावर फाइव, ठीक है ना, ऐसे चलता रहेगा। सेकेंड लास्ट टर्म को लिख रहा हूं, देखो मैं ninety nine divide by hundred C ninety nine की पावर फाइव, और लास्ट टर्म को लिखेंगे तो वो आएगी हंड्रेड डिवाइड बाई कितना, हंड्रेड सी हंड्रेड की पावर कितनी, that is five, ठीक है। अब देखो मैं क्या कर रहा हूं, मैं इन सारी टर्म को एक बार फिर से लिख रहा हूं, लेकिन इस बार मैं उल्टी लिख रहा हूं, है ना। तो सबसे लास्ट में जो टर्म थी ना उसको सबसे पहले लिखा मैंने सौ डिवाइड बाई नीचे जो हंड्रेड सी हंड्रेड है ना उसको आप हंड्रेड सी जीरो लिख सकते हो, उसकी पावर कितनी आ जाएगी फाइव। फिर दूसरे वाली टर्म को लिखो ninety nine divide by hundred C one की पावर फाइव, ठीक है ना, ऐसे चलाते रहो। सेकेंड लास्ट को लिखो यहाँ पर वन डिवाइड बाई, ठीक है, इसको वन को 99 में कन्वर्ट कर दो, हंड्रेड सी नाइनटी नाइन की पावर फाइव, और लास्ट वाली जो टर्म है उसको जीरो अपॉन हंड्रेड सी कितना है, ये हंड्रेड में कन्वर्ट हो जाएगा, इसकी पावर फाइव। ऐसा क्यों किया, क्योंकि देखो इन दोनों को जोड़ दो, जोड़ने से क्या हुआ, S hundred into plus S hundred तो हो गया टू टाइम एस हंड्रेड। अब देखो ध्यान से, इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, ऊपर कितना आ जाएगा सौ, ठीक है ना, दूसरे में भी डिनोमिनेटर सेम, ऊपर 99 प्लस वन सौ, ऐसे यहाँ पर भी 98 प्लस टू सौ, लास्ट में भी सौ, सेकंड लास्ट में भी सौ, ठीक है। तो सौ सब में से कॉमन आ जाएगा और सब जगह बनेगा कितना, one upon this, one upon this, one upon this, one upon this. ये है बच्चों आपका टी हंड्रेड। ध्यान से देखो टी हंड्रेड के अंदर यही आएगा, one upon this, one upon this, one upon this. आते हैं पीछे देखो टी हंड्रेड में, टी हंड्रेड कहाँ गया, ये रहा, देखो वन अपॉन ये, फिर दूसरे में one upon three one upon और लास्ट में भी ये। तो ये जो पीछे जो बचेगा ना वो बन जाएगा टी हंड्रेड। अपने को क्या करना है, टी हंड्रेड को ऊपर, एस हंड्रेड को नीचे। तो देखो टी हंड्रेड को तो लिया ऊपर, एस हंड्रेड को लिया है नीचे, और टी हंड्रेड के साथ में ही बच्चों आपको सौ लिखा हुआ है, इधर भी सौ है, इसको भी रहने दो। तो इसका मान पूछा गया तो उसको नीचे लाएंगे तो उधर बचेगा सिर्फ दो, और यही होगा बच्चों हमारा आंसर। क्लियर। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। ये थोड़ा ट्रिकी क्वेश्चन था।
क्वेश्चन नंबर थ्री, ये बड़ा गजब का क्वेश्चन है बच्चों, शायद आप लोगों ने ऐसा क्वेश्चन किया है या नहीं किया मेरे को नहीं पता। देखो ऐसी सीरीज जब भी आती है हमारे पास में तो अपन हमेशा ऐसे ही सोचते हैं कि जो पूरी जो सीरीज होती है अपने को, उस सीरीज को आधी टर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन भी आपने किए होंगे, लेकिन बच्चों ये क्वेश्चन उस तरीके से सॉल्व नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि जैसे ही आप उनको कन्वर्ट करोगे, ठीक है, तो इसके आगे वाली टर्म जैसे आगे ट्वेंटी वन सी टेन के आगे वाली term that is twenty one C eleven, ठीक है, और उसको माइनस साइन आएगा और उसको जब कन्वर्ट करोगे तो आ जाएगा minus twenty one C ten, ठीक है, और वो इससे कैंसिल आउट हो जाएगी, फिर उसके आगे वाली इससे कैंसिल आउट हो जाएगी, तो सब कट जाएगी और आपका इस, इस वाली सीरीज का आंसर आपका नहीं आ पाएगा, ठीक है। फिर कैसे करेंगे तो और देखो, देखो बच्चों, जब एक तरीके से क्वेश्चन नहीं होता है तो कुछ नया सोचिए उसके अंदर, ठीक है, क्योंकि ऑल्टरनेट टर्म्स है ना, तो ऑल्टरनेट टर्म जब भी आती है ना प्लस माइनस, तो वहां पर एक हमेशा आपके पास में जो डिफरेंस मेथड है ना वो दिमाग में आना चाहिए, और उसमें आते ही आपको सीधा क्लिक करना चाहिए कि इसको दो टर्म में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो देखो आपने एक बाइनोमियल के अंदर एक सीरीज पढ़ी है, ठीक है ना, इसको तो पहले वाली को तो रहने दो एज it is, इसको लिख सकते हो आप ट्वेंटी सी जीरो के बराबर है ये। अब ट्वेंटी क्यों लिखा है ये आपको यहां समझ में आएगा। देखो इसको अपन ऐसा लिख सकते हैं twenty C zero plus twenty C one, ठीक है। ऊपर जब समान होती है दो संख्याएं, ठीक है, तो उसमें एक बढ़ा देते हैं अपन और नीचे वाले में से बड़ा वाला ले लेते हैं, ठीक है ना। तो वो जो सिंगल टर्म जो होती है ना अपनी, जब अपन दो को एक में कन्वर्ट करते हैं तो एक को दो में भी कन्वर्ट करना सीख लो, ऐसा आ जाएगा। ऐसे जो अगली टर्म है ट्वेंटी वन सी टू, ठीक है, तो देखो वन वाले को वन पे खत्म किया था, मतलब उसके पहले से शुरू करना है, तो इसको इसके पहले से शुरू करना है, इसको लिखेंगे twenty C one plus twenty C two, तभी तो बनेगा ये ट्वेंटी वन सी टू। ऐसा करते रहो बच्चों, तो देखो हुआ क्या, इससे ये कट गया ट्वेंटी सी वन से, क्योंकि इसके पहले माइनस साइन है, इसके साथ प्लस साइन, इसके बाद प्लस साइन, इसके जो आगे टर्म आएगी उसके पहले क्या आएगा माइनस साइन। बच्चों ये सारी टर्म कट जाएगी, ठीक है। लेकिन आपने देखा था ना इस ब्रैकेट में लास्ट टर्म बच रही थी, तो आपका जो लास्ट ब्रैकेट आएगा ना ट्वेंटी वन सी टेन, ठीक है, उसको दो पार्ट में जब कन्वर्ट करोगे तो क्या लिखोगे, उसको लिखोगे twenty C nine plus twenty C ten, ठीक है। तो ये तो कट जाएगी इसके पहले वाले से, ठीक है, इसके जो पहले ब्रैकेट बनेगा, लेकिन ये बच जाएगी बच्चों, ठीक है। तो इस एक्सप्रेशन में सारी टर्म कट गई, बस ये बच गई, और यही दे रखी है बच्चों आपको किसके बराबर, एन सी आर के, ठीक है। तो यहां से एन और आर दोनों तुम निकाल सकते हो, एन की वैल्यू 20 और आर की वैल्यू 10, ठीक है। इसको इससे काट दो तो अगेन आपका आंसर होगा बच्चों टू।
ठीक है, ये बड़ा ही आसान क्वेश्चन था, लेकिन अगर आप इतना दिमाग लगा पाओगे तभी इसको आसानी से सॉल्व कर पाओगे। कौन सा फॉर्मूला यूज किया है बहुत सारे बच्चों को नहीं पता चला हो तो N C R minus one plus N C R जो होता है वो बराबर होता है N plus one C R के। ठीक है ना, ये पढ़ते हैं अपन ये फॉर्मूला इस तरीके से। आज इसको अपन ने उल्टा अप्लाई किया है, इसको इसमें कन्वर्ट किया है। आपने ज्यादातर इसको इसमें कन्वर्ट किया होगा, लेकिन आज हमने इसको इसमें कन्वर्ट कर दिया है। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। देखिए क्या करना है इस क्वेश्चन में अपने को। क्वेश्चन नंबर फोर में आपको बोला गया है कि the number of words that can be form with the letter of the word algebra so that all the vowels do not come together. सारे वोवल्स एक साथ नहीं आने चाहिए, तो पहले एक साथ ले आओ सबको, ए ई और ए, इसको बना दो एक ग्रुप। ठीक है, बाकी क्या बचा, एल जी बी और आर। ठीक है, तो पहले तो बच्चों नॉर्मल तरीके से कर लो। टोटल कितने लेटर है, सात। ठीक है, और उसमें से ए रिपीट हो रहा है आपका टू टाइम, ये तो टोटल वर्ड, इसमें से वो घटा देते हैं जब ये एक साथ आएँगे, क्योंकि अपने को वो चाहिए जब एक साथ ना हो, तो टोटल में से इसको घटाने पड़ेंगे। तो अब कितना, ये ग्रुप और चार वो, तो ये हो गया बच्चों फाइव फैक्टोरियल। ग्रुप के अंदर का अरेंजमेंट्स कितने तरीके से, three factorial by two factorial, क्योंकि ए आपका रिपीट हो रहा है। इसको कैलकुलेट कर लो बच्चों, यही है आपका आंसर लेमडा। ठीक है ना, लेमडा की वैल्यू कितनी आ रही है देखो, फाइव फैक्टोरियल को कॉमन ले लो, ठीक है, तो यहाँ बचेगा सात गुणा छह बटे दो, तो सात गुणा तीन इक्कीस, माइनस फाइव फैक्टोरियल कॉमन ले लिया तो यहाँ पर बचेगा कितना, सिक्स बटे दो थ्री, तो ये आ जाएगा बच्चों आपका फाइव फैक्टोरियल इंटू कितना, अट्ठारह। ठीक है, ये लेमडा आ गया। आपको इसकी वैल्यू चाहिए, यहाँ पुट कर दो, फाइव फैक्टोरियल होता है एक सौ बीस और इंटू अट्ठारह बटे एक वन जीरो एट जीरो, जीरो से जीरो चला गया, बारह से जाएगा बच्चों नौ बार और नौ से कटेगा दो बार, तो फिर से आंसर आएगा दो। आज तो ये दो बड़ा आ रहा है बच्चों, ऐसा नहीं लग रहा हो आपको कि सभी में दो क्यों आ रहा है, कहीं गलत तो नहीं है, तो बिल्कुल सही है बच्चों, गलत बिल्कुल नहीं है, क्योंकि आंसर जो आएगा वही आएगा, बस कॉन्सेप्ट आपको अपना कॉन्सेप्ट लगाना है। ठीक है, कॉन्सेप्ट सही तरीके से लगाइए। ठीक है, उसके बाद में अगर कई बार कैलकुलेशन एरर हो भी जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, बट ऐसा कभी मत सोचिए कि सभी में दो कैसे आ सकता है, आ सकता है सारे के सारे नौ के नौ क्वेश्चनों में भी आंसर आपका टू आ सकता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। क्या करना है देखो, ऐसा क्वेश्चन तो अभी अभी किया था अपन ने थोड़ी देर पहले, ठीक है, बिल्कुल वही क्वेश्चन, बस इसमें इनइक्वलिटी लग गई। X plus two, इसको इधर ले आओ, ग्रेटर देन जीरो, ठीक है ना, इसको t मान लो तो t आ गया greater than zero. Y minus one y minus one कितना हो गया बच्चों, ग्रेटर देन जीरो। Z दे रखा है बच्चों ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, ठीक है ना, और w minus three कितना है, w minus three में इक्वल टू का साइन नहीं है, that is greater than zero, ठीक है। अब देखो इसको मानेंगे अल्फा, इसको मानेंगे बीटा और इसको मानेंगे अपन गामा, ठीक है। तो अपने पास कंडीशन आ गई alpha greater than zero, t greater than zero दे रखा था, beta greater than zero, alpha x plus two, फिर था अपने पास में y minus one, ये नहीं है अल्फा y minus one, फिर z zero, ठीक है ना, ये कहाँ से आ गया, ये तो है ही नहीं, इसको हटा दो, ठीक है ना, y minus one और फिर z greater than equal to zero, तो ये नहीं है अपने पास। हाँ, y minus one को बीटा माना, सो बीटा भी ग्रेटर देन जीरो, z के अंदर greater than equal to zero है, ठीक है, और इसमें गामा ग्रेटर देन जीरो, ठीक है। अब देखो इसको इक्वेशन बनाते हैं, x को प्लस टू को अल्फा माना है तो x कितना हो जाएगा बच्चों, अल्फा माइनस टू, ठीक है, y कितना हो जाएगा, y minus one beta है तो y हो जाएगा बच्चों बीटा प्लस वन, z तो z है, ठीक है ना, w कितना हो जाएगा, w minus three gamma है तो ये हो जाएगा gamma plus three will be less than पच्चीस, ऐसा हो जाएगा। इसको सॉल्व करो, alpha plus beta plus z plus gamma, ठीक है, तीन और एक चार, चार माइनस दो कितना हो जाएगा दो, that is plus two will be less than पच्चीस, ठीक है, कितना आ जाएगा alpha plus beta plus z plus gamma will be less than twenty three, ठीक है। अब देखो इसको जब आपको क्या करना होगा, इसको जब आपको इक्वेशन बनाना होगा, ठीक है, तो देखो इसकी वैल्यू लेस देन 23 होनी चाहिए और इंटीग्रल सॉल्यूशन चाहिए, ठीक है, तो लेस देन 23 में मैक्सिमम सम इसका 22 ही हो सकता है, ठीक है। तो alpha plus beta plus z plus gamma plus इसमें एक डेल्टा और ऐड कर देंगे और इसको इक्वेशन बना देते हैं, यही इसको करने का तरीका होता है। और इधर लिखते हैं जो इसमें मैक्सिमम पॉसिबल वैल्यू हो सकती है, देखो 23 तो हो ही नहीं सकती, उससे कम होना चाहिए, तो 22 हो सकता है। तो अब इसमें देखो सारी इक्वेशन बन जाएगी, अगर डेल्टा जीरो होगा तो 22 आ जाएगा, डेल्टा 1 होगा तो 21 आ जाएगा, तो इसका सम 21 भी इसको सेटिस्फाई करेगा क्योंकि 21 भी 23 से छोटा है। तो डेल्टा एक नया वेरिएबल और ऐड कर देते हैं ताकि अपनी इस इक्वेशन का सॉल्यूशन आ जाए। लेकिन अभी इसमें एक काम और करना है, और वो क्या, इन सबको बच्चों डेल्टा में तो अपन ने यही कंडीशन लगाई है, डेल्टा ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो, तो ये और ये तो पहले से ही है आपके सामने, बट इसमें इक्वल टू जीरो नहीं आ रहा है, तो इसमें इक्वल टू जीरो बनाने के लिए क्या करते हैं, इनको एक एक पहले से ही दे देते हैं। तो अल्फा की कोई वैल्यू वन पहले से ही कर दो, साथ में बीटा को भी और साथ में गामा को भी, तो वन वन इनको पहले से ही दे दिया। तो अब पीछे कितना बचा, ट्वेंटी टू में से एक एक इनको पहले ही पकड़ा दिया, तो पीछे बचेगा बच्चों आपके सामने कितना, 19, ठीक है। अब देखो, अब क्योंकि अपन ने एक एक इनको पहले ही दे दिया, अब अगर आप इसके नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन निकालेंगे और अगर जीरो आ भी गया तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि एक तो इनके पास है पहले से ही, ठीक है ना। जो अपन ने जो तीन कम किया है ना वो यही है, अल्फा बीटा और गामा की एक एक वैल्यू हमने इनको दे दी है, ठीक है। ये पहले से लेकर के खुश है। अब चाहे इसको सॉल्व करने से जीरो भी आएगा तो अभी एक इनके पास पहले से है तो वो क्वांटिटी जीरो से बड़ी ऑटोमेटिक हो जाएगी। इसके निकालने हैं बच्चों आपको नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशन, कितने होंगे, 19 प्लस 5 माइनस 1, तो 19 plus 4 there will be 23 C, five minus one that is 4। इसको लिख सकते हो बच्चों आप 23 सी 19, ठीक है। ऐसा ही दे रखा है देखो आपको ए सी नाइनटीन, एक डेटा भी आपका मैच कर गया, तो ए की वैल्यू कितनी होगी बच्चों 23, और आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है A minus nineteen, twenty three minus nineteen that is four, ठीक है। यही होगा बच्चों आपका आंसर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 5 का जो सही आंसर होगा वो होगा बच्चों आपका 4, ठीक है। ये इक्वेशन वाले क्वेश्चंस होते हैं पीएनसी के अंदर, ठीक है, जिसको आप बड़े ही आसानी के साथ बस, अ, सबको आपको क्या करना है, इन कंडीशंस पे लेके आना है, ठीक है ना, इस टाइप की कंडीशंस पर लेके आना है और इक्वल टू जीरो में लेके आना है। जिसकी भी वैल्यू इक्वल टू जीरो नहीं है, ठीक है, उनको पहले से ही दे दो, ठीक है ना, ताकि उतना उनके पास मिल जाए। और नेगेटिव में ऐसा कुछ भी हो, ठीक है ना, तो उन सबको क्या कर दो, उन सबको, आ, पहले आप इधर ला करके सारे डेटा को और नया वेरिएबल मान लो, ताकि कंडीशन आपकी सारी जीरो में आ जाए और सब उसके बाद सबको इक्वल टू जीरो में ले आओ। जो इक्वल टू जीरो उसमें कुछ करना नहीं है, और जिसके पास में भी जीरो से बड़ा होना चाहिए उनको जैसे एक एक पहले से पकड़ा दो, ठीक है ना, एक दो ऐसे सबको एक एक पकड़ा दो, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6। क्या करना है देखो, ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है बच्चों। Maximum number of points into which four circles and four straight line are intersect, ठीक है। तो फॉर्मूले होते हैं अपने पास, सीधे फॉर्मूले लगाने हैं। सर्कल में क्या लगेंगे, सर्कल के अंदर जो इंटरसेक्शन पॉइंट होंगे आपके सामने वो होते हैं 2 time N C two, N circle है so that is four C two plus, फिर लाइंस में निकालेंगे, लाइंस के अंदर क्या होता है, एन सी टू होता है, सीधा होता है, तो that is four C two plus, फिर बच्चों आपके सामने क्या करना है, सर्कल और लाइन में निकालना है, तो वो होता है 2 time N C one into M C one that is four C one into four C one. तो ये तो फॉर्मूला बेसिस क्वेश्चन है, इसको सॉल्व कर लीजिए, कितना आएगा two into four C two कितना होगा सिक्स प्लस सिक्स, यहाँ कितना आएगा दो गुणा चार चौक सोलह, कितना आ जाएगा बारह, बारह और छह अट्ठारह, अट्ठारह प्लस बत्तीस बराबर पचास। तो इसका जो सही आंसर होगा बच्चों वो होगा आपका 50, ठीक है। बड़ा आसान क्वेश्चन था, इसमें फॉर्मूले होते हैं आपके पास में। अगर एन सर्कल्स के इंटरसेक्शन पॉइंट निकालने हो तो फॉर्मूला होगा बच्चों 2 टाइम एन सी टू, ठीक है ना। एम लाइंस के इंटरसेक्शन पॉइंट्स निकालने हो तो फॉर्मूला होगा आपका एम सी टू, ठीक है। और लाइन और सर्कल के आपस में इंटरसेक्शन पॉइंट निकालने हो, ठीक है, तो उसके लिए फॉर्मूला हो जाएगा लाइन और सर्कल, ठीक है ना, कि ये आपस में कितने पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट करेंगे, ठीक है ना। ये सर्कल के लिए था, ये लाइन के लिए था, ठीक है, सिर्फ सर्कल्स के आपस में, ओनली लाइंस। और लाइन एंड सर्कल के लिए फॉर्मूला हो जाएगा two time M C one into N C one, ठीक है ना। ये होते हैं फॉर्मूले, इनको याद रखिए, ऐसा क्वेश्चन अगर आता है ताकि उसको आप सीधा कर सके डायरेक्ट, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। ये तो देखिए बच्चों JEE एडवांस में आया हुआ क्वेश्चन है आपका, ठीक है ना, वही क्वेश्चन वापस पेपर में डाला गया है, तो आप सबने पहले से ही सॉल्व कर रखा होगा, अगर नहीं कर रखा है तो आइए सॉल्व करते हैं। क्या है देखो, computer producing factory has only two plant T one and T two, T one produce twenty percent and T two produce eighty percent. देखो एक एक चीज को लिखते रहते हैं। प्रोबेबिलिटी ऑफ टी वन कितना है बच्चों, ट्वेंटी परसेंट, तो twenty by hundred, twenty by hundred कितना हो जाएगा, वन बाई फाइव। और प्रोबेबिलिटी ऑफ टी टू कितना दे रखा है आपको, प्रोबेबिलिटी ऑफ टी टू दे रखा है eighty by hundred, eighty by hundred कितना हो जाएगा, फोर बाई फाइव, ठीक है। ये आ गई बच्चों probability of T one and T two, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं, देखो eighty percent of the total company produce, seven percent of the computers produce in the factory turn out to be defective, ठीक है। देखो टोटल सेवन परसेंट ऐसे हैं जो आपके पास में कैसे डिफेक्टिव, तो पी डी की वैल्यू है आपके पास में सात बटा सौ, ठीक है ना। ये क्वेश्चन में आपको दे रखी है। फिर आगे बात करते हैं, यहां तक पहुंच गए अपन। It is know that probability of computer turn out to be defective given that it is produced in plant T1 equal to 10 times the computer turn out to be defective given that it is produced in plant T2। देखो क्या दे रखा है कि probability of defective in plant T1, ठीक है, कितना है, 10 time probability of defective in plant T2, ठीक है, ये दे रखा है। फिर आगे चल लेते हैं। अच्छा एक काम करें, पहले इनकी वैल्यू निकाल लें क्या, क्योंकि इसकी वैल्यू अपन निकाल सकते हैं यहाँ से। देखो प्रोबेबिलिटी ऑफ डिफेक्टिव आपको दे रखी है, तो अपन प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला लगाएंगे डिफेक्टिव का, क्या हो जाएगा, probability of T one into this और फिर probability of T two into this, और ये टोटल दे रखा है आपको सात बटे दस, तो यहां से देखो सात बटे दस, इसको एक्स मान लो, ठीक है, तो वो आ जाएगा देखो अपने पास कितना, सात बटे दस बराबर probability of T one that is one by five, और ये अगर एक्स है तो probability of D by T one कितना हो जाएगा, ten x, so that is ten x plus four by five into probability of D by T two, जिसको अपन ने एक्स मान लिया है, ठीक है, और ये टोटल दे रखा है आपको सात बटे सौ, ठीक है, कितना आ रहा है देखो दस प्लस चार fourteen x divide by five बराबर सात बटे सौ। इसको काट दो, देखो सात गुणा दो, दो ये पांच से कट जाएगा कितनी बार, बीस बार। तो x की वैल्यू आ गई बच्चों वन बाई फोर्टी, ठीक है। तो ये भी अपने पास में वैल्यू आ गई, probability of D by T two बराबर कितना, वन बाई फोर्टी। तो probability of D by T one कितना हो जाएगा, ठीक है ना, ये दे रखा है अपने को टेन टाइम this, इसको टेन से मल्टीप्लाई करोगे तो वन बाई फोर, ठीक है। तो इसका काम हो गया, इसको मिटा देते हैं, हाँ, इसको रख लेते हैं, इसकी अभी जरूरत पड़ सकती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट। आगे क्या दे रखा है, हम पहुंच गए थे यहां तक। Where P E denotes the probability of the event E। देखिए एक कोई probability event E है, उसकी probability अपने को निकालनी है। A computer produced in the factory randomly selected and it does not turn out to be defective, ठीक है ना, हमने एक को निकाला, ठीक है, और वो डिफेक्टिव नहीं है, does not turn out to be defective means वो अच्छा है, गुड है वो, then the probability that it is produced in the plant T2 is P। तो आपको 93P निकालना है। तो देखो अब आपको क्या करना है, गुड की निकालनी है, ठीक है। तो देखो डिफेक्टिव की अगर प्रोबेबिलिटी ये है तो प्रोबेबिलिटी ऑफ गुड कितना हो जाएगा, probability of good by T two कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन बाई फोर्टी, ठीक है। और probability of good by T one कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा आपके पास कितना, ये हो जाएगा आपके सामने थ्री बाई फोर, ठीक है। और आपको किसका निकालना है, टी टू का निकालना है, शायद किसका निकालना है, आ, हाँ टी टू का निकालना है आपको, ठीक है। तो देखो टी टू वाला ऊपर आएगा, probability of T two into good ऊपर आएगा, सो that is चार बटे पांच, ठीक है, into thirty nine by forty divide by नीचे कितना आएगा, दोनों का सम कितना आएगा, टी वन में कितना है एक बटा पांच गुणा तीन बटा चार और प्लस आगे कितना आएगा, आगे आएगा आपके सामने चार बटे पांच गुणा थर्टी नाइन बाई फोर्टी, ठीक है। देखो इसको काटो, देखे चार से कट जाएगा दस बार, ठीक है ना, पांच को तो काट दो सीधा ही, चार से कट जाएगा दस बार, ठीक है। अब इधर तो है दस और इधर है चालीस, ठीक है। तो क्या करें, चार से दस बार कट जाएगा और ये कट गया आपके पास में चार बार, तो यहाँ पर रहेगा दस और यहाँ पर रहेगा चार। एक काम करते हैं एलसीएम ले लेते हैं, अपने पास और कोई ऑप्शन है नहीं। थर्टी नाइन बाई टेन तो बचा ऊपर, इसमें एलसीएम आएगा फोर्टी, ठीक है। तो फोर्टी करोगे तो यहाँ पर कितना आएगा, थर्टी प्लस थर्टी नाइन और डिवाइड बाई फोर्टी कितना आ जाएगा, देखो जीरो से जीरो कैंसिल आउट, चार को ऊपर ले आओ और इसमें चाहो तो तीन का भाग भी दे दो, तो ये हो जाएगा तेरह, ठीक है, डिवाइड बाई तीन का भाग दोगे दस प्लस तेरह that will be तेईस इंटू चार, इतना आ जाएगा।
इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, ऐसा आ जाएगा, तो कितना आएगा ये तेरह गुणा चार बटे थर्टी प्लस थर्टी नाइन। एक बार कैलकुलेशन देखो बच्चों दोबारा, ऊपर तो आएगा थर्टी नाइन बाई टेन, ठीक है, और नीचे आएगा आपके सामने three by four plus thirty nine by, क्यों फाइव तो कैंसिल आउट हो गया था, और यहाँ पर आया था थ्री बाई फोर, तो ये आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर दस, यहाँ पर चालीस, तो एक काम करें क्या, सभी में फोर्टी कर देते हैं ना, यहाँ पर चालीस है, इसको भी चालीस ही कर देते हैं, ठीक है ना, ताकि कैलकुलेशन अपनी आसान हो जाए, ठीक है ना। पांच को पहले से ही काट दिया, इसको ऊपर नीचे दस से मल्टीप्लाई कर दो, अब देखो चालीस सीधा कट जाएगा, तो ऊपर आ गया थर्टी नाइन और नीचे thirty plus thirty nine, so nine और तीन और तीन छः, सिक्सटी नाइन, ठीक है ना। Thirty nine plus thirty that is sixty nine. इसको थ्री से डिवाइड कर दो, कितना आ रहा है देखो, थ्री से डिवाइड करने से ये आ जाएगा थर्टीन डिवाइड बाई नीचे आ जाएगा ट्वेंटी थ्री। इस प्रोबेबिलिटी को आपको पी दिया हुआ है, ठीक है। अब आपको आगे क्या कहा गया है क्वेश्चन के अंदर, ठीक है, कि 93 थ्री इंटू पी कितना होगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, 93 में इसको कन्वर्ट करना है आपको, ठीक है। तो इसको किससे मल्टीप्लाई करें ऊपर नीचे, ठीक है, थर्टी नाइन टू। एक बार नीचे वाला डेटा को दोबारा देखो, ठीक है, इसमें अपन कुछ गड़बड़ कर रहे हैं कैलकुलेशन में, देखो कितना आ रहा है थर्टी नाइन बाई फोर्टी, ये आ गया था थ्री बाई फोर, ठीक है। तो थ्री बाई फोर किसका है, टी वन का, और टी वन का है उधर से one by five, so one by five into good का हो गया three by four plus T two का है फोर बाई फाइव, और यहां से आएगा थर्टी नाइन बाई फोर्टी, ठीक है। यही कैलकुलेशन देखो एक बार दोबारा करते हैं, और अपने को टी टू का चाहिए, ठीक है। तो टी टू है उधर, तो देखो चार बटे पांच इंटू थर्टी नाइन बाई फोर्टी, हाँ यही गड़बड़ की थी अपन ने, चार आ रहा है ना ऊपर, नीचे कितना आएगा चार बटे पांच इंटू ये तो रहेगा ही थर्टी नाइन बाई फोर्टी और प्लस एक बटा पांच और इंटू तीन बटा चार। तो इसको भी देखो चालीस कर देते हैं, ठीक है ना, ताकि अपना कैलकुलेशन आसान हो जाए। तो देखो चालीस से चालीस गया, पांच से पांच चला गया। अब कर लो देखो जो बचा हुआ है उसके अंदर फोर इंटू इसमें तीन का भाग दे दो तो ये कितना हो जाएगा तेरह डिवाइड बाई फोर इंटू तेरह, ठीक है, और प्लस यहां पर कितना आ जाएगा, तीन का भाग देंगे तो ये आ जाएगा दस, ठीक है। अब देखो कितना आ रहा है, तो तीन का भाग देने के बाद में ऊपर तो आ गया thirteen into four twenty six fifty two और डिवाइड बाई नीचे कितना आ जाएगा सिक्सटी टू, ठीक है ना, fifty two by sixty two. इसमें दो का भाग दे दो, ये आ जाएगा बच्चों आपका कितना 26 और डिवाइड बाई 31। ये प्रोबेबिलिटी P है बच्चों, तो आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, 93 इंटू पी, पी कितना है 26 डिवाइड बाई 31। सॉल्व कर लो, 93 P की वैल्यू आपको निकालनी थी, ठीक है। तो ये देखो कितना आ रहा है, ये कट जाएगा तीन बार, तीन से मल्टीप्लाई कर दो, छह तिरी अट्ठारह, तीन दो छह और एक सात, सेवेंटी एट। यही है बच्चों हमारा सही आंसर, ठीक है ना। इसमें थोड़ी सी लास्ट वाली जो कैलकुलेशन है इसको अच्छी तरीके से कर लीजिए। चलिए आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 8। आइए देखते हैं इसमें अपने को क्या करना है। देखो two boys A and B finding the jumble of N ropes lying on the floor. देखो हिंदी में पढ़ो, एन रस्सियां फर्श पर अव्यवस्थित रूप से रखी हुई है। देखो एन रस्सियां है, कुछ रस्सियां ऐसी है, कुछ ऐसी है, ऐसे रखी हुई है। टोटल कितनी है आपके सामने, एन, ठीक है। Each takes hold of one of loose and randomly. Hindi में देखो, प्रत्येक लड़का ए तथा बी रस्सी के किसी मुक्त सिरे को यादृच्छिक रूप से पकड़ता है, ठीक है ना। दो लड़के हैं ए और बी, ठीक है, और वो प्रत्येक रस्सी के एक सिरे को यादृच्छिक रूप से पकड़ रहे हैं। यदि दोनों लड़कों द्वारा एक ही रस्सी के दोनों सिरों को पकड़ने की प्रायिकता एक बटा एक सौ एक है, तब रस्सियों की कुल संख्या कितनी होगी, ठीक है। तो एन का मान निकालना है आपको। देखो एन रस्सियां हैं, सबसे पहले तो देखो आप ऐसे समझिए आपके सामने आ, मतलब एक कोई बॉक्स है कुछ इस टाइप का जिसमें एन रस्सियां पड़ी हुई है। दो लड़के हैं ए और बी, ठीक है। अब देखो तो पहला लड़का ए जो है, ठीक है, वो आकर के जैसे फॉर एग्जांपल किसी भी एक रस्सी को पकड़ लेता है, ठीक है ना। तो पहले ने किसी भी एक रस्सी को पकड़ लिया इस तरीके से, ठीक है। तो टोटल आपके सामने एन रस्सियां हैं, ठीक है। तो एक रस्सी के अंदर ऐसे दो पॉइंट होंगे तो टोटल पॉइंट हो जाएंगे आपके सामने ऐसे टू एन पॉइंट्स, ठीक है ना। और एक लड़के ने आकर के एक रस्सी का एक, कोई भी एक पॉइंट पकड़ लिया, ठीक है। अब टोटल पीछे जो दूसरा वाला जो लड़का है, ठीक है, जो दूसरा बॉय बी है, ठीक है, उसके पास में कितने हैं, क्यों एक रस्सी का एक पॉइंट तो उसने पकड़ रखा है, उसको तो वो पकड़ेगा नहीं, और बाकी कितने बचे टू एन माइनस वन, तो टोटल तो कितने हैं टू एन माइनस वन, ठीक है ना। टोटल तो उसके पास में कितने, उसके पास ऑप्शन कितने हैं टू एन माइनस वन में से वो किसी एक को भी पकड़ सकता है, किसी भी एक को पकड़ सकता है, लेकिन आपको प्रोबेबिलिटी उसकी निकालनी है कि दोनों एक को ही पकड़े। अब जिसको पहले वाले को जिसने पकड़ रखा है, ठीक है, अब दूसरे वाला उसी को पकड़े तो वो तो एक ही रस्सी है जिसको उसने पकड़ रखा है, तो वो जो टू एन माइनस वन है उसमें जो फेवरेबल आउटकम है वो तो एक ही होगा, क्योंकि एक तो पहले वाले ने पकड़ रखा है और दूसरा आकर के वो पकड़ ले, तो वो एक ही ऐसा ऑप्शन है जो फेवरेबल है। तो ये फेवरेबल और ये टोटल, यही है बच्चों आपकी probability two N minus one बराबर एक बटा एक सौ एक। इसको सॉल्व कर लो, टू एन बराबर दो सौ दो, तो एन बराबर फिफ्टी वन।
ठीक है ना। टोटल ऐसी 51 रस्सियां होगी तब बच्चों आपकी प्रोबेबिलिटी one upon one zero one आएगी, ठीक है। बहुत ही आसान क्वेश्चन था। चलते हैं last question number 9। Ravi and Rashmi are each holding 2 red card and 2 black card, ठीक है ना, दोनों के पास में है ना, इसके पास में भी 2 रेड और 2 ब्लैक, ठीक है। अब आगे आ जाओ, अ, दूसरे के पास में भी 2 रेड और 2 ब्लैक, ठीक है ना। ये कौन है? रवि, ठीक है ना, ये रवि साहब है। और ये कौन है? ये रश्मि जी है, अ, रश्मि जी है ये, ठीक है। Ravi and Rashmi are each holding 2 red card and 2 black card. All 4 red and all 4 black cards are identical, ठीक है ना। ईच बोला है ना, हाँ, each holding 2 red and 2 black means उसके पास में भी 2 रेड कार्ड है और इसके पास में भी, आ, 2 रेड और सिमिलरली दोनों के पास 2 2 ब्लैक कार्ड है। ये इनिशियल पोजीशन है रवि और रश्मि की। आगे चलते हैं बच्चों। Ravi pick a card at random from Rashmi. देखो रवि रश्मि से एक रैंडम कार्ड ले रहा है, ठीक है, तो रश्मि उसको रेड भी दे सकती है और उसको ब्लैक भी दे सकती है। Card at random from Ravi and, uh, and then, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड then means पहले कौन ले रहा है, पहले रवि ले रहा है, किससे, रश्मि से कार्ड, और उसके बाद में क्या कर रहा है रवि, रश्मि को क्या कर रहा है, वापस दे रहा है ये कार्ड, ठीक है। तो ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप, स्टेप रहेगा एंड then, ठीक है। इसके बाद this process is repeated a second time, और यही प्रोसेस एक बार फिर रिपीट करते हैं वो लोग। Let P be the percentage of probability that both have all 4 cards of the same color. देखो बच्चों यहाँ पर दो केसेस बनेंगे लेकिन दोनों के अंदर प्रोबेबिलिटी का, आ, आंसर सेम आएगा, तो लास्ट में अपन 2 को मल्टीप्लाई कर देंगे। देखो अपन इसको उल्टा बनाते हैं डायग्राम को। लास्ट में क्या होता है, जैसे मान लेते हैं कि रवि के पास चारों रेड बच जाते हैं और उसके पास में चारों ब्लैक बच जाते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ होगा, इसके जो बीच वाला जो प्रोसेस हुआ है ना, उसमें रवि के पास में 3 रेड और 1 ब्लैक होगा, और इसके पास में कितना, 1 रेड और 3 ब्लैक होंगे, ठीक है। ये अपने माना है, ऐसा जरूरी नहीं कि इसके पास में रेड हो, उल्टा भी हो सकता है, इसमें 4 ब्लैक और 4 रेड होंगे, ठीक है। तो बीच में फिर इसके पास में वैसा सिनारियो बन जाएगा। अब आओ प्रोबेबिलिटी निकालते हैं। देखो सबसे पहले क्या किया, रवि ने इसमें से इससे एक कार्ड लिया, ठीक है, क्योंकि अपन ने ये डायग्राम बनाया, इसका मतलब रवि ने इसमें से इसका कौन सा कार्ड लिया, रेड कार्ड, ठीक है। तो रवि ने, आ, Ravi pick a card at random from Rashmi, तो according to this scenario Ravi ने कौन सा कार्ड लिया रश्मि से, रेड कार्ड। तो रश्मि के पास में टोटल 2 रेड कार्ड थे और टोटल 4 कार्ड थे, तो उसकी प्रोबेबिलिटी हो जाएगी 2/4। तो रवि ने रश्मि से एक कार्ड ले लिया, ठीक है। एंड then इसके बाद में अब देखो जब रश्मि रवि से कार्ड लेगी तो क्योंकि उसने पहले इससे कार्ड ले चुका था, रवि रश्मि से, तो इसके पास में अभी पांच कार्ड है, ठीक है, इसके पास में तीन कार्ड है, ठीक है ना। आप यहां से यहां पहुंच चुके हो, ठीक है, इस वाले स्टेप से इसमें पहुंच चुके हो, लेकिन अभी इसके पास में पांच कार्ड है, ठीक है। ये प्रोसेस कंप्लीट होगा तब ये सिनारियो बनेगा। अब ये इसमें से इसको एक कार्ड देगा अपने पास में, इसके पास तीन रेड और दो ब्लैक कार्ड थे, उसमें से एक कार्ड इसको दे देगा, ठीक है, और वो कार्ड कौन सा देगा, ब्लैक, तभी तो इसके पास चारों होंगे। तो अब इसके पास में पांच कार्ड है एक्चुअली यहाँ बीच में, ये स्टेप तो बाद में आएगा, पहले इसके पास में यहाँ पर तीन रेड और कितने दो ब्लैक ये हो चुके हैं, और ये जब इसमें से इसको दे देगा, ठीक है ना, तब इसके पास में ये सिनारियो बनेगा। तो तीन रेड और दो ब्लैक, और ये लेगा कौन सा कार्ड, ब्लैक कार्ड, तो उसके पास में दो ब्लैक थे और टोटल पांच कार्ड थे, तो यहां पहुंच गए। फिर यहां से इधर जाएंगे, इसके पास में फिर से अब चार ही कार्ड बचे हैं, क्योंकि फिर दोनों के पास चार चार हो गए हैं। ये इसको फिर से रेड कार्ड देगा, अब इसके पास में एक रेड कार्ड है और टोटल इसके पास में चार कार्ड है। इसके बीच में इसके पास में फिर पांच कार्ड हो गए, दो रेड, चारों रेड हो गए इसके पास में, ठीक है, और एक ब्लैक भी अभी बचा हुआ है इसके पास, क्योंकि अभी देगा, देना बाकी है इसको, ठीक है। अब ये इसको ब्लैक कार्ड देगा, तो चार रेड और एक ब्लैक, अब इसके पास में कितने हो गए, एक बटा पांच। तो ये पूरा प्रोसेस हो गया आपका कंप्लीट कि एक के पास में चार रेड हो गए, चार ब्लैक हो गए। लेकिन देखिए यही काम उल्टा भी हो सकता था कि इसके पास में चारों ब्लैक हो और इसमें चारों रेड हो, तो प्रोसेस तो सेम ही चलेगा, तो इसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है, इसको टू से मल्टीप्लाई करोगे तो सेम ही प्रोसेस होगा, क्योंकि आइडेंटिकल नंबर ऑफ कार्ड्स है। अगर डिफरेंट डिफरेंट होते तो फिर अलग होता, फिर हम अलग से करते, लेकिन सेम टाइप के कार्ड से तो सेम ही प्रोसेस चलेगा, बस रेड की जगह ब्लैक और ब्लैक की जगह रेड हो जाएगा, इतना सा चेंज, ठीक है। इसको सोल्व कर लो, देखो कितना आ गया, दो दो चार से चार गया, दो से दो बार कितना बचेगा, एक बटा पच्चीस गुणा दो पचास। ये तो होगी बच्चों प्रोबेबिलिटी, लेकिन शायद इसमें आपसे परसेंटेज प्रोबेबिलिटी पूछी है, एक बार पढ़ो, let P be the percentage probability, तो परसेंटेज निकालना हो तो सौ से गुणा कर दो तो कितना आ जाएगा, दो परसेंट हो जाएगा, ठीक है। तो P का मान कितना होगा, तो P का मान फिर से दो आएगा बच्चों, तो लास्ट क्वेश्चन का आंसर भी दो है, ठीक है। आज काफी सारे क्वेश्चनों का आंसर टू आया है, ठीक है, लेकिन एक काफी शानदार सा पेपर था आपका, जिसका सॉल्यूशन अभी अभी हम लोगों ने यहाँ पर कंप्लीट किया है। Okay, thank you very much.